तो Wave Optics के इस लेक्चर नंबर टू में आगे यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं इंटरफेरेंस को। तो लास्ट क्लास में हमने इंटरफेरेंस से रिलेटेड जो बेसिक्स थे उन बेसिक्स को देख लिया था कि कब कंस्ट्रक्टिव कब डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है, कंडीशंस क्या क्या होती हैं, पाथ डिफरेंस किस तरीके का होना चाहिए, फेज डिफरेंस किस तरीके का होना चाहिए, वो सब कुछ हमने देख लिया। और इसके साथ साथ हमने ये देखा था कि हमें कोहेरेंट सोर्सेज चाहिए होते हैं इंटरफेरेंस ऑब्टेन करने के लिए। इंटरफेरेंस किसी भी दो सोर्स से हो जाएगा, लेकिन कोहेरेंट होने से इंटरफेरेंस सस्टेन करता है और टाइम के साथ साथ फेज डिफरेंस वेरी नहीं करता है। अदरवाइज तो क्या होगा कि एक ही जगह पे पाथ डिफरेंस टाइम के साथ साथ वेरी करेगा, तो एक ही जगह पे अभी कंस्ट्रक्टिव हो रहा है, कुछ समय के बाद डिस्ट्रक्टिव हो जाएगा। और ये जो कुछ समय मैंने बोला है वो इतना छोटा होता है कि हमारी आइज़ जो है उसको डिटेक्ट नहीं कर पाती हैं, क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी चेंजेस होते हैं। लाइट वगैरह की जो फ्रिक्वेंसी होती है, फ्रिक्वेंसी बहुत ज़्यादा होती है, वेवलेंथ बहुत कम होती है, तो इसलिए वो सारी चीज़ें हम डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे, हमारे आइज़ उन चीज़ों को देख नहीं पाएगी सही तरीके से। तो आइज़ को वहाँ पे कुछ चेंजेस होते हुए महसूस ही नहीं होंगे, हमेशा एक जैसा पैटर्न आई को दिखाई देगा। तो कोहेरेंट सोर्सेज ऑब्टेन करना बहुत ही नेसेसरी है यहाँ पे ढंग का इंटरफेरेंस ऑब्टेन करने के लिए। तो क्या मेथड्स हो सकते हैं कोहेरेंट सोर्सेज के लिए? और ये जो दिक्कत है वो लाइट के सोर्सेज में ज़्यादा है, तो लाइट के सोर्सेज कोहेरेंट जल्दी से नहीं होते हैं। साउंड के सोर्सेज के कोहेरेंट होने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन लाइट क्या होता है कि लाइट जो एमिट होती है वो एटम्स के थ्रू एमिट होती है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इस चीज़ को एड्रेस कर रहे हैं कि दिक्कत क्या आ रही है यहाँ पे, जो लाइट के सोर्सेज हैं उनमें क्या प्रॉब्लम है, और उसके बाद में देखते हैं कि कैसे हम ऑब्टेन करेंगे। तो लाइट के जो कन्वेंशनल सोर्सेज हैं, जैसे ट्यूब लाइट्स है, इनकैंडेसेंट बल्ब्स हैं, सी एफ एल्स है, ये सब जो भी लाइट के सोर्सेज जो हमें अपने आसपास दिखते हैं, तो ये जो लाइट के सोर्सेज होते हैं वो इनकोहेरेंट होते हैं। अगर हम उनसे दो सोर्स उठा लें और फिर उनसे हम इंटरफेरेंस लेने की कोशिश करें तो हमें कुछ नहीं मिल पाएगा वहाँ पर, क्योंकि दो दो इंडिपेंडेंट जो कन्वेंशनल लाइट के सोर्सेज होते हैं हमारे वो इनकोहेरेंट होते हैं। In this sources light comes from large number of independent atoms, तो उसमें एटम्स एक्साइटेड स्टेट में जाते हैं, फिर वो ग्राउंड स्टेट में आते हैं, फिर वो लाइट एमिट करते हैं, तो उस तरह से हमें लाइट मिलती है वहाँ पर। तो each atom emitting light for about ten to power minus ten second. तो अभी वो किसी एक्साइटेड स्टेट में था, अगली बार पता नहीं वो किस एक्साइटेड स्टेट में होगा, उसके अकॉर्डिंगली फिर वो फ्रिक्वेंसी या डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट एमिट करेगा। तो यहाँ पे लगातार फ्रिक्वेंसी वेवलेंथ को यहाँ पर ही चेंज करते जाते हैं, एक मोनोक्रोमेटिक बीम हमें नहीं मिल पाता है, यहाँ पे हमेशा एक मिक्स मिलेगा क्योंकि बहुत सारे एटम्स होंगे। अगर हम सिमिलर कंडीशंस में भी एटम्स को रखें तब भी नहीं हो पाएगा, तब भी यहाँ पर ये इस तरीके का different different frequency, different different wavelength उनमें मिलेगा, उनमें फेज डिफरेंसेस होंगे वहाँ पे। तो फिर इस तरह के सोर्सेज हैं वो कोहेरेंट नहीं हो पाते हैं, वो हमारे किसी काम के नहीं होते हैं जहाँ तक हमें इंटरफेरेंस पैटर्न ऑब्टेन करने की बात होती है। इसमें जो लेज़र लाइट होती है, लेज़र लाइट एक ऐसा सोर्स है कि जो कि ऑलमोस्ट कोहेरेंट होता है। तो लेज़र आप ये याद रख सकते हो, लेज़र इज़ ऑलमोस्ट कोहेरेंट।
Sorry laser is almost monochromatic. तो आप दो लेजर सोर्सेज इस तरीके की यूज़ कर सकते हो, या फिर एक लेजर सोर्स से ही हम जनरली एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं। कैसे करेंगे वो भी मेथड्स में हम यहाँ पर देखेंगे। तो लेज़र इज़ ऑलमोस्ट मोनोक्रोमेटिक, यानी और वेवलेंथ होती है लेकिन वो उतनी डोमिनेटिंग नहीं होती, एक सिंगल वेवलेंथ होती है जो कि डोमिनेटिंग होती है। मोनोक्रोमेटिक का मतलब है कि हैविंग सिंगल कलर और सिंगल वेवलेंथ। तो इसमें एक सिंगल वेवलेंथ यहाँ पे इसमें डोमिनेटिंग हो जाती है लेज़र में। तो लेज़र को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है इन एक्सपेरिमेंट्स के लिए। तो क्या मेथड्स हम यूज़ करते हैं? तो पहला मेथड यहाँ पर है डिवीज़न ऑफ वेव फ्रंट। हम क्या करते हैं कि एक सिंगल सोर्स से आने वाले जो वेव फ्रंट्स है उन्हीं को दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं और डिवाइड करके फिर उनको एज ए दो सोर्सेज हम यूज़ करके अपने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर लेते हैं। और क्योंकि यहाँ पर एक सिंगल सोर्स का ही यूज़ किया जा रहा है तो सिंगल सोर्स का यूज़ करेंगे तो एक सिंगल सोर्स की फ्रिक्वेंसी तो हमेशा वही रहेगी, चाहे आप उसके लिए कुछ भी चेंज कर दो तो फ्रिक्वेंसी दोनों की वही रह जाती है। तो एक ही सोर्स से हम दो सोर्स ऑब्टेन करते हैं यहाँ पर। इसका प्राइम एग्जांपल है Young's double slit experiment YDSE, जो अभी जस्ट हम यहाँ पर देखने वाले हैं अभी आगे। फिर उसका सेकंड सेकंड है मेथड डिवीज़न ऑफ एम्पलीट्यूड। तो एक जो लाइट बीम है उस लाइट बीम के हम मल्टीपल रिफ्लेक्शंस वगैरह करा देते हैं और beam is divided at two or more reflecting surfaces. तो जब इसको पढ़ेंगे तो वहाँ पर इसको थोड़ा बेटर तरीके से हम समझ पाएंगे। तो वहाँ पर हम एक तरीके से एनर्जी को यहाँ पर बांट रहे हैं, डिवीज़न कर रहे हैं एनर्जी का, उसी को हम लिख रहे हैं एम्पलीट्यूड, क्योंकि एम्पलीट्यूड जो होता है वो एक तरीके से एनर्जी को रिप्रेजेंट करने वाला ही पैरामीटर होता है। तो इंटेंसिटी या एम्पलीट्यूड को यहाँ पर हम डिवाइड कर रहे हैं बार बार उनको रिफ्लेक्ट वगैरह करा करके, और फिर उन रिफ्लेक्टिंग बीम्स का यहाँ पर हम इंटरफेरेंस पैटर्न ऑब्टेन करेंगे। इसको हम पढ़ेंगे थिन फिल्म इंटरफेरेंस में, तो ये आगे आने वाला है। तो पहले हम YDSE पढ़ेंगे, उसके बाद में थिन फिल्म इंटरफेरेंस पढ़ेंगे। तो 1801 में यंग ने, थॉमस यंग ने एक एक्सपेरिमेंट किया था और ये एक्सपेरिमेंट एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू साबित हुआ था लाइट को वेव, लाइट के वेव करेक्टर को दिखाने के लिए। तो अपने एक्सपेरिमेंट में यंग ने यहाँ पर जैसे एक कार्डबोर्ड टाइप की यहाँ पर ले रखा है और उस कार्डबोर्ड में यहाँ पर एक ओपनिंग बना रखी है, एक ओपनिंग यहाँ पर और एक ओपनिंग यहाँ पर। इसको हम बोलते हैं स्लिट्स, कि ये एक स्लिट है और यहाँ पर ये दूसरी स्लिट है, और फिर इन स्लिट्स पे कहीं से लाइट डाली जा रही है और उसके लिए सपोज एक लॉन्ग लाइन का लॉन्ग लाइन सोर्स यहाँ पर रखा हुआ है लाइट के लिए। तो this is a line source. तो लाइन सोर्स क्या करेगा, सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट यहाँ पर जनरेट करता है। तो line source generate cylindrical wave front, या इसके जगह पे एक दूसरा अरेंजमेंट यहाँ पर ये हो सकता है कि आप प्लेन वेव फ्रंट यहाँ पर लेकर के आओ। इस डायग्राम में वही चीज़ दिखाई गई है, आप प्लेन वेव फ्रंट यहाँ पर लेकर के आओ और यहाँ पर ये जो कार्डबोर्ड टाइप का ये जो रखा हुआ है इसमें एक स्लिट यहाँ पे क्रिएट कर दो। तो ये एस नॉट यहाँ पर स्लिट है और फिर ये जो स्लिट है वो एक लाइट सोर्स की तरह बिहेव करेगा अकॉर्डिंग टू हाइगन्स प्रिंसिपल, कि इसके हर एक पॉइंट यहाँ पे बिहेव करेगा एज ए सेकेंडरी सोर्स। तो क्योंकि एक लाइन के फॉर्म में है तो आप यहाँ पर ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इससे जो एमिट होंगे यहाँ पर वो सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट्स होंगे, जैसे यहाँ पर लिखा भी गया है। तो सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट से या तो आप वेव फ्रंट दिखा दो या फिर आप रे डायग्राम बना करके रेज दिखा दो। तो वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर आप रेज दिखा सकते हो। तो बेसिकली ये एक सोर्स की तरह बिहेव करने लगता है। तो ये हमारे लिए एक तरीके से सोर्स हो गया, सोर्स स्लिट हो गया यहाँ पर ये। और फिर यहाँ से जो ये वेव फ्रंट्स निकल रहे हैं, ठीक है, तो ये वेव फ्रंट्स जब यहाँ पर पहुँचेंगे, एस टू और एस वन यहाँ पे ये दो ओपनिंग क्रिएट की गई है, तो जो वेव फ्रंट्स यहाँ पर पहुँच रहे हैं, तो यहाँ पर पहुँचने के बाद में अब ये जो एस टू है वो एक सोर्स की तरह बिहेव करने लगेगा, फिर एस वन भी यहाँ पर एक सोर्स की तरह बिहेव करने लगेगा, और इनसे भी सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट्स यहाँ पर इस तरीके से जनरेट होंगे। तो आप इनकी रेज इस तरीके से यहाँ पर दिखा सकते हो। और एक तरीके से हमने एक सिंगल सोर्स, ठीक है, एक सिंगल सोर्स था, उसी से यहाँ पर ये दो सोर्स क्रिएट किए हैं। वही चीज़ यहाँ पर दिखाई गई, एक सिंगल सोर्स है, और जब वो लाइट यहाँ से और यहाँ से जब पास होंगी तो फिर ये एक सोर्स की तरह बिहेव करेगा, ये एक दूसरे सोर्स की तरह बिहेव करेगा। तो क्योंकि हमने एक सिंगल सोर्स से ही दो सोर्सेज बनाए हैं, तो ऑब्वियस है कि यहाँ पर अब ये जो रेज जो एस टू से आ रही हैं, जो रेज एस वन से आ रही हैं, उनकी फ्रिक्वेंसी सेम होगी और ये कोहेरेंट होंगे। तो कोहेरेंट वेव हमें यहाँ पर ऑब्टेन हो जाएंगे। तो एक सिंगल सोर्स से ही हमने दो सोर्सेज क्रिएट किए हैं एनी how. और क्योंकि अब यहाँ पे दो सोर्सेज हैं तो दो सोर्सेज यहाँ पर स्क्रीन पे मिलेंगे जा कर के, तो उनसे एक इंटरफेरेंस पैटर्न हमको इस स्क्रीन पे मिलेगा। जैसे यहाँ पे डायग्राम में दिखाया गया है कि डार्क और डार्क और वाइट, डार्क और यहाँ पे ब्राइट बैंड्स इस तरीके के स्पॉट्स हमें यहाँ पर मिल रहे हैं इसमें, और एक रेगुलर टाइप के इंटरवल पे हमको यहाँ पर इस तरीके के स्पॉट्स मिलते हैं। जैसे यहाँ पर ये डार्क, यहाँ पे ये ब्राइट मिल गया, उसके बाद बीच में डार्कनेस आ गई, फिर ब्राइट मिल गया, फिर बीच में डार्कनेस आ गई। तो इस तरीके के हमें यहाँ पर स्पॉट्स मिलेंगे। इनको हम बोलते हैं फ्रिंजेस, कि यहाँ पर हमें फ्रिंजेस ऑब्टेन हो रही है। जहाँ पे ब्राइट स्पॉट्स मिल रहे हैं उनको हम बोल देते हैं ब्राइट फ्रिंज, जहाँ पे डार्क स्पॉट्स मिल रहे हैं वहाँ पे उनको हम बोल देते हैं डार्क फ्रिंजेस। तो दो सोर्सेज इनके यहाँ पर इंटरफेरेंसेस हो रहे हैं। इसी डायग्राम को यहाँ पर एक टू डी डायग्राम में भी रिप्रेजेंट किया गया, क्योंकि जनरली हम बार बार अब इतने लंबे चौड़े डायग्राम नहीं बनाएंगे, तो इन डायग्राम्स को हम टू डी में कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए अगर कोई यहाँ से अगर इसको देख रहा है, इधर से सामने से अगर कोई यहाँ से इसको ऐसा देख रहा है, तो उसको तो बस ये लाइनें दिखाई देंगी, ये लाइन दिखाई देगी, ये लाइन दिखाई देगी। तो वो डायग्राम हमने यहाँ पर इसमें दिखा रखा है। तो इसमें ये जो कार्डबोर्ड टाइप का यहाँ पर है, इसमें ये सामने वाली लाइन उसको दिखाई देगी, तो सामने वाली लाइन को इस तरह से हम बना दिया गया। ये जो भी लाइन सोर्स है उसको यहाँ पर इस तरह से एक पॉइंट की तरह यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया गया। और इसमें हम बार बार अब वेव फ्रंट्स को नहीं दिखाएंगे, हमारे लिए जो यहाँ पे कन्वीनियंट होगा वो यहाँ पे रे डायग्राम बनाना होगा, रे को दिखाना ज़्यादा कन्वीनियंट होगा। तो हम रेस को यहाँ पर दिखाएंगे इसमें, और रेस को जो आप यहाँ पर दिखाओगे तो जैसे यहाँ से, अब देखिए यहाँ से रेस तो बहुत सारी जा रही हैं, ये भी जा रही है।
ठीक है, जिस तरह से एक पॉइंट सोर्स की तरह यहाँ पर ये दिख रहा है मेरे को, तो यहाँ से जो रेज है वो तो बहुत सारी जा रही है, लेकिन आप दो रेज वो दिखा दो जो कि यहाँ पर एस वन एस टू पहुँच रही है। इसको हम यहाँ पर जनरली एस वन बोल देते हैं स्लिट नंबर वन, इसको बोल देते हैं S two that is slit number two. तो एस वन एस टू पे जो पहुँच रहे हैं आप उनको यहाँ पर इस तरह से दिखा सकते हो। इस तरीके से एरोज बना करके आप यहाँ पे रे डायग्राम बना सकते हो इसका। तो यहाँ से जा तो बहुत सारी रही है, लेकिन हम डायग्राम में एस वन एस टू पे पहुँचने वाली रेज को दिखा देते हैं। और अब यहाँ से भी जो रेज निकल रही है, जैसे यहाँ से सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट्स इस तरीके के बनते चले जा रहे हैं, यहाँ पे ये एक सोर्स की तरह बिहेव कर रहा है, सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट्स यहाँ से निकल रहे हैं। अब यहाँ से भी हर एक डायरेक्शन में जो रेज हैं वो स्प्रेड हो रही है, कुछ रेज इधर भी जा रही हैं होंगी, ठीक है, इस तरीके से इधर जा रही हैं, कुछ रेज इधर जा रही हैं, यहाँ पर कुछ रेज इधर जा रही हैं, हर एक डायरेक्शन में जा रही है। यहाँ पे इनका जो डायरेक्शन है वो हर एक डायरेक्शन में यहाँ पर रेज जा रही होंगी। इस तरीके से आप यहाँ पे नीचे इसके लिए दिखा सकते हैं, इस तरीके से यहाँ पर ये वेव फ्रंट्स ये स्प्रेड होते चले जा रहे हैं, और ये जो वेव फ्रंट्स हैं स्प्रेड होते जा रहे हैं यहाँ पर, इसमें तो जो रेज़ हैं वो रेज़ हर एक डायरेक्शन में यहाँ से जा रही होंगी, ऐसे भी जा रही होंगी यहाँ पर, इस तरीके से भी जा रही होंगी यहाँ पर। अब मुझे अगर स्क्रीन के किसी पर्टिकुलर पॉइंट को ऑब्जर्व करना है कि वहाँ पर क्या हो रहा है, तो हम बस केवल उसी को ध्यान में रखते हुए रे डायग्राम बना देते हैं। जैसे मान लीजिए स्क्रीन के इस पॉइंट पे मुझे दिखाना है यहाँ पे कि रेज कैसे पहुँच रही है, तो बस हम उसी को फोकस में रखते हुए उन्हीं रेज को ड्रॉ करते हैं, क्योंकि सबको ड्रॉ करेंगे फिर तो यहाँ पर डायग्राम कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो ये एक एस वन जो एक सोर्स की तरह बिहेव कर रहा है, यहाँ से लाइट आप यहाँ पहुँचा दो सीधे, इस पर्टिकुलर लोकेशन पे आपने लाइट पहुँचा दी। फिर उसके बाद में आपने यहाँ से उस पर्टिकुलर लोकेशन पे लाइट पहुँचा दी। और एस वन से सपोज़ ये इस पॉइंट को हम जनरली पी बोल देते हैं, तो एस वन से जो रे यहाँ पर पहुँच रही है वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है, S one P. S two से जो रे यहाँ पर पहुँच रही है वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है, एस टू पी। और ये सोर्स अगर सिमेट्रिकली यहाँ पर रखा हुआ है, अगर स्लिट्स के रिस्पेक्ट में अगर ये सोर्स सिमेट्रिकली रखा हुआ है, और जो हमारे स्टैंडर्ड एक्सपेरिमेंट है यंग्स का उसमें हम इसको सिमेट्रिकली रखते हैं, कई बार क्वेश्चंस के हिसाब से यहाँ पर इसको ऊपर नीचे करके अनसिमेट्रिकल किया जा सकता है। तो अभी फ़िलहाल अगर ये सिमेट्रिकल रखा है तो मैं ऐसा ज़रूर बोल सकता हूँ कि जो एस एस वन है वो एस एस टू के इक्वल है। इसका मतलब है कि जो रेज यहाँ तक पहुँची उनमें कोई पार्ट डिफरेंस क्रिएट नहीं हुआ है, इसका मतलब कि वो इन फेज़ है, इनमें अभी कोई फेज़ डिफरेंस या पार्ट डिफरेंस क्रिएट नहीं हुआ है जब ये एस वन एस टू तक पहुँचे हैं, क्योंकि कोई पार्ट डिफरेंस क्रिएट नहीं हुआ। लेकिन अब आप यहाँ पर आप डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स दोगे इस पूरे स्क्रीन पे, तो जो पार्ट डिफरेंस है, जैसे अगर मैं पी पे बोलूँ पार्ट डिफरेंस कितना है, तो मुझे एस टू पी निकालना पड़ेगा, एस वन पी निकालना पड़ेगा, जो भी ज्योमेट्री है उस ज्योमेट्री का यूज़ करना पड़ेगा। तो इस इस चैप्टर में ज्योमेट्री का भी कई बार हमें अच्छा खासा यूज़ करना पड़ता है, ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ करना पड़ता है, हमें पाइथागोरस थ्योरम का यूज़ करना पड़ता है इन डिस्टेंसेस को कैलकुलेट करने के लिए। तो वो आपके ज्योमेट्रिकल स्किल्स है, आपकी ज्योमेट्रिकल स्किल्स को आप कैसे यूज़ करते हो। हो सकता है कि कभी आप पाथ डिफरेंस बहुत आसानी से निकाल लो अगर आप अप्रोक्सीमेशंस और ज्योमेट्रिकल स्किल्स को अच्छे से यूज़ कर लो। तो ज्योमेट्रिकल स्किल्स आपको यूज़ करनी है बस इसमें यहाँ पर, और ये पाथ डिफरेंसेस निकाल लेने हैं। अब यही पाथ डिफरेंस अगर मान लीजिए लैम्डा टू लैम्डा थ्री लैम्डा अगर इस तरीके का आ जाता है तो हम बोलेंगे कि पी पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है और मैक्सिमम इंटेंसिटी वाला पॉइंट है यहाँ पर, ये मैक्सिमा का पॉइंट है, हम ऐसे बोल देते हैं। वही यहाँ पर lambda by two, three lambda by two इस तरीके का अगर पाथ डिफरेंस मिल जाता है तो हम बोलते हैं कि यहाँ पर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है और ये मिनिमा का पॉइंट हो गया, मिनिमम इंटेंसिटी का पॉइंट हो गया। तो इस तरीके से स्क्रीन पे डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स पे क्या पाथ डिफरेंस आ रहा है वो हमें ज्योमेट्रिकली यहाँ पर कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो वो ज्योमेट्री किस तरीके की होगी, कैसे होगा, वो भी आगे आने वाले हम समय में देखेंगे। मान लीजिए अगर मैंने नीचे अगर कोई पॉइंट यहाँ पर ले रखा है, लेट से यहाँ पे कोई पॉइंट है पी डैश, तो वही बात है, मुझे यहाँ से यहाँ तक ये रे ड्रॉ करनी पड़ेगी। एक रे यहाँ पर ये हो गई, एक रे यहाँ पर ये हो गई, और जो भी यहाँ पर ये पाथ चल करके आ रहे हैं उसका डिफरेंस निकालना पड़ेगा। आप देख सकते हो, देखना बहुत आसान है यहाँ पे कि अब के बार एस वन से आने वाली रे ने ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया है। तो आप लिखना चाहो तो इसको इस तरीके से लिख सकते हो, S one P dash minus S two P dash, this is the path difference. ठीक है, पाथ डिफरेंस फिर हम ज्योमेट्रिकली निकाल लेंगे, उसको लैम्डा से कंपेयर कर लेंगे कि लैम्डा के कंपैरिजन में वो किस तरीके का है। अगर मान लीजिए कहीं पे लैम्डा बाय सिक्स आ गया तो लैम्डा बाय सिक्स जो होगा एक तरीके से फेज डिफरेंस कितना हो जाएगा, तो टू पाई बाय सिक्स, तो टू पाई बाय सिक्स हो जाता है पाई बाई थ्री। तो इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से पाथ डिफरेंस निकाल सकते हो। ये जो पॉइंट होता है, this point is symmetrical with respect to this slits. Generally इसको हम ओ से यहाँ पर रिप्रेजेंट कर देंगे इसको। तो ये जो पॉइंट है this is symmetrical with respect to this slits. एक तरीके से एस वन एस टू का जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, ये जो हमने लाइन बना रखी है दिस इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, उस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे है यहाँ पर ये पॉइंट। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे तो अगर आप एस वन ओ कैलकुलेट करोगे और एस टू ओ देखोगे तो दोनों बराबर आएंगे। इसका मतलब यहाँ पे पाथ डिफरेंस क्या हो गया, जीरो हो गया। This is symmetrical with respect to the slits. तो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स पे आप खुद, आपको खुद को समझ में आ रहा होगा यहाँ पर इसमें कि पाथ डिफरेंसेस डिफरेंट डिफरेंट आएंगे और उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर इसमें ये मैक्सिमा मिनिमा मैक्सिमा मिनिमा के पॉइंट्स हमको अल्टरनेटिवली यहाँ पर मिलते चले जाएंगे। अब ये जो इंटरफेरेंस पैटर्न आ रहा है तो अगेन कुछ एक कंडीशंस हैं, अगर वो कंडीशंस फुलफिल हो जाती हैं तो हमको एक अच्छा इंटरफेरेंस पैटर्न मिल जाता है। ठीक है, अच्छा इंटरफेरेंस पैटर्न की बात हो रही है यहाँ पर, अदरवाइज इंटरफेरेंस तो होगा ही होगा। लाइट को आप भेजोगे लाइट मिलेगी, कुछ तो कुछ तो करेंगे वो, ठीक है, लेकिन अब वो यहाँ पे देखने में अच्छा लगेगा नहीं लगेगा, एक अच्छा पैटर्न बनेगा कि नहीं बनेगा। तो उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं और धीरे धीरे आगे आने वाले समय में हम देखेंगे कि ये कंडीशंस क्यों हैं, उससे फ़ायदा हमें यहाँ पे क्या हो रहा है। तो you can remember this condition कि जो कैपिटल डी है, कैपिटल डी यहाँ पर ये जो स्लिट्स प्लेन है यहाँ पर, जैसे यहाँ पे इसमें प्लेन दिखाया गया है पूरा, ये थ्री डी डायग्राम है, यहाँ पर टू डी में दिखाया गया इसको। तो ये जो पूरा प्लेन यहाँ पर है, you can see this, this plane is slit plane. This plane में यहाँ पर स्लिट कट की गई, ओपनिंग कट किए गए यहाँ पर, तो this is a slit plane. और यहाँ पे ये जो हमारा सोर्स है एक तरीके से एस नॉट वगैरह यहाँ पे उस, उसको एस नॉट से रिप्रेजेंट किया गया। तो यहाँ पर ये इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो डी डैश है। स्लिट प्लेन और स्क्रीन प्लेन के बीच का जो डिस्टेंस है वो डी, दोनों स्लिट्स के बीच का जो गैप है, यानी कि एक तरीके से यहाँ पर आप इसका मिड ले लो, एक तरीके से इसका मिड और इसका मिड, तो जनरली यहाँ पर इसको हम डी से दिखा देते हैं, स्मॉल डी से दिखाते हैं। ये स्टैंडर्ड नोटेशन से कई बार क्वेश्चन में हो सकता है कि ये नोटेशंस न दिए जाएँ, बस ये दे दिया जाए कि स्मॉल डी इतना है, कैपिटल डी इतना है, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि स्मॉल डी का मतलब वहाँ पर क्या होगा। और यहाँ पे स्लिट की जो विड्थ है, ये जो ओपनिंग है, इस ओपनिंग की जो विड्थ है उस विड्थ को मैंने डब्ल्यू से यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रखा है। Width W <clears throat> is the width of the slit. तो this is screen, this is slit plane, D dash is this much distance और कैपिटल डी ये वाले डिस्टेंस है, स्मॉल डी यहाँ पर दोनों स्लिट्स के बीच का गैप है। यहाँ पे आप चाहो तो बिल्कुल मिड वाला यहाँ पर ले सकते हो, यहाँ के मिड और यहाँ के मिड के बीच का डिस्टेंस यहाँ पर इसके बराबर है। गुड इंटरफेरेंस पैटर्न के लिए capital D should be much much greater than small d, small d much much greater than the lambda and lambda is much much greater than the W. D dash और डी वगैरह यहाँ पर क्या है, जनरली लार्ज होने ही चाहिए। कैपिटल जो डी डैश है और जो डी है यहाँ पे वो लार्ज इसलिए होने चाहिए कि जैसे यहाँ से जो वेव फ्रंट्स पहुँचे हैं स्लिट्स पे, उनको एक, आप एक प्लेन वेव फ्रंट की तरह ट्रीट कर सको। जो हमने वेव फ्रंट्स पढ़े थे वहाँ पर हमने देखा था कि अगर पॉइंट थोड़ा डिस्टेंस पर होता है तो वहाँ पर ये जो स्फेरिकल या सिलेंड्रिकल वेव पहुँचते पहुँचते प्लेन वेव फ्रंट के जैसा आप बिहेव करने लग जाते हैं। तो आप यहाँ से जो वेव फ्रंट पहुँच रहे हैं उनको प्लेन वेव फ्रंट की तरह ट्रीट कर सको, क्योंकि प्लेन वेव फ्रंट वगैरह से कैलकुलेशंस काफ़ी आसान हो जाती हैं। तो हमें कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखना होगा कि हम कैलकुलेशन कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, तो प्लेन वेव फ्रंट से कैलकुलेशंस थोड़ी ईजी हो जाती है। फिर उसके बाद में यहाँ से भी जो वेव फ्रंट्स निकल रही है तो वो सिलेंड्रिकल निकल तो रही है, लेकिन क्योंकि स्क्रीन अगर दूर रखी होगी वहाँ पे तो फिर स्क्रीन पे जो वेव फ्रंट्स पहुँच रहे हैं उनको भी आप प्लेन वेव फ्रंट की तरह ट्रीट कर सकते हो। तो एक बेनिफिट यहाँ पर ये हो जाता है कैपिटल डी और कैपिटल डी डैश के बड़े होने का। इसके बाद में YDSE से रिलेटेड कुछ कैलकुलेशंस देख रहे हैं। तो इन कैलकुलेशंस में बस हमें ये देखना होता है कि स्क्रीन के किस पॉइंट पे यहाँ पे क्या बन रहा है, वहाँ पर मैक्सिमम बन रहा है, मिनिमम बन रहा है, कहाँ पर मैक्सिमम बन रहा है, कहाँ पे मिनिमम बन रहा है, उसके पोजीशंस को लोकेट करना होता है।
और इन सभी में बस हमें क्या चाहिए, पाथ डिफरेंस। कि अगर मुझे यहाँ पर कैलकुलेट करना है कि क्या बन रहा है यहाँ पर, तो मैं पाथ डिफरेंस निकाल लूँ और पाथ डिफरेंस को फिर मैं जो भी एन लैम्डा और जो भी कुछ होता है उसके बराबर रख के यहाँ पर कैलकुलेशंस करूँ। तो जो मेन कैलकुलेशन है इस पूरे ही चैप्टर में वो है पाथ डिफरेंस की कैलकुलेशन। हमें पाथ डिफरेंस कैलकुलेट करना आना चाहिए। तो मैं कोई भी एक पॉइंट यहाँ पे स्क्रीन पे ले लेता हूँ और उस पॉइंट को यहाँ पर ध्यान में रखते हुए कैलकुलेशंस परफॉर्म करना स्टार्ट करते हैं। लेट्स से कि मैंने पॉइंट यहाँ पे ले लिया है, तो let us take a general point on the screen P, और यहाँ पर ये आपका जैसे मैंने अभी डिस्कस किया है, ये वाला जो पॉइंट है ये पॉइंट एक तरीके से सिमेट्रिकल पॉइंट है with respect to this slits, ठीक है। और ये जो डॉटेड लाइन है this is perpendicular bisector of S one S two. तो एस वन एस टू के परपेंडिकुलर यहाँ पर ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, उस पर ये पॉइंट है वो। तो ऑब्वियसली कि एस वन से ओ का डिस्टेंस और एस टू से ओ का डिस्टेंस यहाँ पर इक्वल है। तो जनरली हम डिस्टेंसेस को यहीं से मेजर करते हैं। तो मैं पी पॉइंट का डिस्टेंस यहाँ से वाई के बराबर अज्यूम कर लेता हूँ। Let's say this distance is y, तो ये डिस्टेंस वाई के बराबर हो गया यहाँ से। अब मैं यहाँ पर रे डायग्राम ड्रॉ कर देता हूँ और रे डायग्राम से पाथ डिफरेंस निकालने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर रे डायग्राम ड्रॉ करते हैं इसके लिए। तो ये जो हमारा प्राइमरी सोर्स यहाँ पर है, यहाँ से जो रेज पहुँच रही है वो कुछ इस तरीके से पहुँच रही है। और अभी यहाँ पर ये हमारे लिए कोई ख़ास इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि यहाँ पर सिमेट्रिकली रखा है। तो S से S1 तक जो पहुँच रहा है, जितनी लेंथ कवर कर रहा है यहाँ पर ये S से S2 तक जितनी लेंथ ये कवर हो रही है, दोनों लेंथ बराबर हैं। तो यहाँ तक कोई पाथ डिफरेंस या फेज डिफरेंस नहीं आया है इसमें। अब उसके बाद में अब आगे बढ़ाओ इसको, तो S1 से P पे जो रेज पहुँच रही हैं, ठीक, कुछ इस तरीके से पहुँच रही होंगी। S2 से P पे जो रेज पहुँच रही है वो कुछ इस तरीके से पहुँच रही होंगी। यहाँ पर हम सिर्फ उन्हीं रेज को दिखा रहे हैं जो P पर पहुँच रहे हैं, उनसे हमें फ़िलहाल यहाँ पर मतलब है। तो ultimately what we have to calculate at this juncture कि P पर पाथ डिफरेंस क्या है। हमारा जो मेन मोटो है, मेन हमारा जो टारगेट है वो ये कैलकुलेट करना, what is S two P minus S one P, यानी this is path difference. Generally हम इसको डेल्टा एक्स से रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो delta x is the path difference, difference in path travelled by light till point P. P तक जो लाइट ट्रैवल कर रही है पाथ, उसमें क्या डिफरेंस है। तो S two P minus S one P. अगर मान लीजिए कि एस को अगर मैं कहीं ऊपर नीचे रख दूँ यहाँ पर इस सोर्स को, तो फिर क्या होगा कि अगर सोर्स यहाँ पर आ गया तो यहाँ से यहाँ तक डिफरेंट हो जाएगा, फिर यहाँ से यहाँ तक डिफरेंट हो जाएगा, तो फिर हमें वो भी कैलकुलेट करना पड़ेगा। लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए हम अपने इन बेसिक कैलकुलेशन से उसको बाहर कर रहे हैं। बाद में धीरे धीरे हम उन केसेस को भी लेकर के आएंगे, और अगर हम इन केसेस को सीख लेंगे जो अभी हम फ़िलहाल कर रहे हैं तो उनको भी डील कर पाएंगे, कुछ ज़्यादा उसमें डिफ़िकल्टीज नहीं आएंगी। अब यहाँ पे एक अजम्पशन हम यहाँ पर लेके चलेंगे, ठीक है। तो we are going to take one assumption here.
तो अजम्पशन, और ये अजम्पशन ऐसा है जो जनरली आपको मिल ही जाएगा, capital D is much much greater than small d, ठीक है। हम इस अजम्पशन को लेकर के आगे यहाँ पर अब कैलकुलेट करेंगे इस पाथ डिफरेंस को, ठीक है। तो इस पाथ डिफरेंस को कैलकुलेट करने के लिए मैं यहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ, और मैं क्या करता हूँ कि ये जो मिड पॉइंट है यहाँ पर इस स्लिट्स का, उसको पी से ज्वाइन कर रहा हूँ, ठीक है। इसको ज्वाइन कर दिया। इसके बाद मैं इसको मैं डॉटेड कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पे कोई रे तो है नहीं यहाँ पर, ये जस्ट हम अपने, हमने अपने सहूलियत के लिए, कन्वीनियंस के लिए इसको ड्रॉ किया यहाँ पर इसमें। और अब यहाँ पर इस एंगल को I am going to take theta, तो इस एंगल को मैं यहाँ पे थीटा लेने जा रहा हूँ। Suppose this angle is theta. तो थीटा यहाँ पर किसका एंगल है, तो जो बिल्कुल ये मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट से आपने पी को मिलाया और उसका इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ये जो एस, एस ओ यहाँ पर ये जो लाइन है डॉटेड लाइन, इसके साथ में यहाँ पर ये एंगल थीटा बन रहा है। अब आप यहाँ पर ये इमेजिन करो कि जो डी है, स्मॉल डी, वो बहुत ही कम है और कैपिटल डी जो है वो बहुत ही ज़्यादा है यहाँ पर इसमें, ठीक है। कुछ इस तरह की सिचुएशन है यहाँ पर कि ये रहा आपका स्मॉल डी और जो पॉइंट है वो पॉइंट इसका मतलब यहाँ से काफ़ी दूरी पर है, बहुत दूर यहाँ पर ये कोई पॉइंट है। तो आप देखो कि स्टार्टिंग में ये जो लाइंस हैं वो लाइंस ऑलमोस्ट पैरेलल टाइप की है क्योंकि ये पॉइंट बहुत दूर है। तो this two lines are almost parallel here, ठीक है। ये जो रीजन है इस रीजन में ऑलमोस्ट यहाँ पे दोनों लाइंस पैरेलल हैं। अब मैं क्या करता हूँ कि मेरे को तो चाहिए पाथ डिफरेंस, एस टू पी और एस वन पी का पाथ डिफरेंस चाहिए। तो ऐसा करते हैं कि पी से एस वन के बराबर एक मैं यहाँ पर रेडियस लेकर आर्क ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है। तो take P as centre and draw arc, circular arc with P S one equal to radius. तो पी एस वन को रेडियस के बराबर लेकर के आप आर्क ड्रॉ कर दो। तो जो आप यहाँ से ऐसे करके ये आर्क यहाँ पे ऐसे ड्रॉ करोगे तो आर्क इस तरीके से आएगा और ये एक तरीके से परपेंडिकुलर ही हो जाएगा, ठीक है। एस टू पी पे ये ऑलमोस्ट परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि एस वन से एस टू पे आप परपेंडिकुलर ड्रॉप कर रहे हो, ठीक है। तो एक तरीके से एस वन से एस टू पे परपेंडिकुलर ड्रॉप किया जा रहा है। तो let us drop this perpendicular, ठीक है। तो ये हो गया परपेंडिकुलर आपका। और ये जो परपेंडिकुलर जहाँ पर ड्रॉप किया गया है इसको मैं यहाँ पर एम से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। Let us represent this point as M.
तो आप यहाँ पर ये बोल सकते हो कि S1 से लेके P तक का जो ये डिस्टेंस है और M से लेकर के P तक का जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस बराबर हो जाए, क्योंकि यहाँ पर ये पूरा एक सर्कुलर आर्क है जो कि स्ट्रेट लाइन की तरह दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो स्मॉल डी है वो बहुत ही कम है। कुछ इस तरह की सिचुएशन यहाँ पर आ रही है, इट इज़ लाइक दिस। तो यहाँ पर एक तरीके से ये एक सर्कुलर आर्क है, लेकिन जो एक स्ट्रेट लाइन की तरह मुझे नज़र आ रहा है यहाँ पर इसमें। अब इसमें इसका फ़ायदा उठाते हुए कुछ हम यहाँ पर कैलकुलेशंस परफॉर्म कर सकते हैं आगे फटाफट। तो ये परपेंडिकुलर यहाँ पर भी है और इस पर भी ऑलमोस्ट परपेंडिकुलर होगा। ये वाला जो एंगल है ये थीटा मैंने ऑलरेडी मार्क कर रखा है, आप ये वाला एंगल देख सकते हो, ये वाला एंगल हो जाएगा 90 माइनस थीटा, और उसके बाद में फिर ये वाला जो एंगल होगा this angle will also be theta, क्योंकि 90 माइनस थीटा यहाँ पर ये वाला एंगल हो गया, ये एंगल 90 हो गया यहाँ पर इसमें, तो ये नाइन ये थीटा के बराबर हो जाएगा, this is 90 minus theta, तो this angle is equal to theta. और अगर ये एंगल थीटा हो गया है और ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है यहाँ पर, तो एस टू एम आप यहाँ पर लिख सकते हो। आपको ये हाइपोटेनस डी पता है, ये एंगल थीटा है तो सामने साइन थीटा बनेगा यहाँ पर। तो जो <clears throat> S two P minus S one P है, this is nearly equal to S two M and this is nearly equal to D sine theta. तो जो पार्ट डिफरेंस है, पार्ट डिफरेंस यहाँ पे डी साइन थीटा के बराबर आ गया और बहुत छोटा सा ही आ गया यहाँ पे। अदरवाइज तो फिर हम यहाँ पर हमें ये करना पड़ सकता था इसमें कि आप एस वन पी निकालो यूजिंग पाइथागोरस, तो एस वन पी के जो वैल्यू है वो किसके बराबर हो जाती है यहाँ पर पाइथागोरस से निकालने को कोशिश करते तो अंडर रूट ऑफ ये कैपिटल डी का स्क्वायर और ये डिस्टेंस का स्क्वायर जो कि y minus D by two होता है, ठीक है। फिर आप अगर एस टू पी निकालते तो फिर अगेन पाइथागोरस लगाते यहाँ पे कि capital square root of capital D का स्क्वायर और ये distance small D by two होता है, small D by two plus Y का होल स्क्वायर। तो बहुत ही जो एक्सप्रेशंस है बहुत ही ज़्यादा टिपिकल हो जाते हैं, टफ हो जाते हैं। <clears throat> तो ये जो अजम्पशन है, इस अजम्पशन से हमने यहाँ पर इसको कैलकुलेट किया है। अदरवाइज पाइथागोरस का रास्ता हमेशा खुला हुआ है, लेकिन वहाँ पर बहुत मुश्किल आने वाली है। तो this part difference is now equal to D sine theta, ठीक है। दिस डिस्टेंस, इसको यहाँ पर भी मार्क कर लेते हैं यहाँ पर इसमें। तो ये जो डिस्टेंस यहाँ पर आया है, ये डिस्टेंस एक तरीके से पार्ट डिफरेंस है और ये पार्ट डिफरेंस हमने ऑब्टेन कर लिया है डी साइन थीटा के बराबर। तो D sine theta is our path difference. तो अभी हमने जस्ट यहाँ पर पहला अजम्पशन लिया है, ठीक है। इन अजम्पशंस को आपको ज़रूर माइंड में रखना है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि वो ये चेक करने की कोशिश करते हैं कि आपको अजम्पशंस अच्छे तरीके से पता है कि नहीं पता है, यानी कि ये जो डी साइन थीटा आया है वो किस अजम्पशन में आया है, ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। हो सकता है कि कभी कैपिटल डी और स्मॉल डी अगर कंपेरेबल हो जाए तो फिर ये नहीं हो पाएगा, फिर आपको पूरी ज्योमेट्री, पाइथागोरस सब कुछ लगाना पड़ सकता है। तो ये हमारा पहला अजम्पशन है। इसके बाद मैं यहाँ पर एक दूसरा अजम्पशन ले रहा हूँ, यहाँ पे अजम्पशन नंबर टू, ठीक है। तो let us take assumption number two, इसको आप बोल सकते हो अजम्पशन नंबर वन था ये। इसके बाद में अजम्पशन आप जो है इस स्क्रीन पे ज़्यादा ऊपर तक जा कर के नहीं देख रहे हो, ठीक है। आप बहुत ही एक नैरो रीजन के अंदर ही यहाँ पर अपना सारा एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, ऑब्जर्वेशंस कर रहे हो, ठीक है। और जनरली जो YDSE के सेटअप्स होते हैं वो इसी तरीके के होते हैं कि ये जो ओ पॉइंट है इस ओ पॉइंट के ज़्यादा ऊपर नहीं, ज़्यादा नीचे नहीं, वो एक नैरो रीजन में ही आप यहाँ पर जो इंटरफेरेंस पैटर्न है उसको देख रहे हो। तो जो हमारा अजम्पशन है वो ये कि वाई जो है बहुत ही कम है, ठीक है, वाई बहुत कम है। अगर वाई बहुत कम है तो इसका मतलब है कि आपको पी ज़्यादा ऊपर नहीं जाना है, पी के लिए आपको बस यहीं कहीं पे रहना है। तो अगर आपको यहीं कहीं पे रहना है तो आप जब ये एंगल ड्रॉ करोगे तो एंगल छोटा ही होगा। तो अगला अजम्पशन मैं यहाँ पे ले रहा हूँ कि आप स्क्रीन पे बहुत ज़्यादा नहीं जा रहे हो, वाई स्मॉल है। तो अगला अजम्पशन वाई स्मॉल। अब स्मॉल का मतलब क्या, y is much much less than capital D, तो वाई कैपिटल डी कंपेरिजन बहुत कम है। और इससे होगा यहाँ पर ये कि थीटा काफ़ी स्मॉल हो जाएगा, theta will be very small. अगर थीटा बहुत छोटा हो गया तो आप फिर यहाँ पर अब आगे और बढ़ सकते हो यहाँ पे कि अब तक हम साइन थीटा में खेल रहे थे, अब साइन थीटा जो होगा वो यहाँ पे टेन थीटा के नियरली इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे पाथ डिफरेंस को डी साइन थीटा बनाया अंडर दिस अजम्पशन। उसके बाद जो अगले अजम्पशन है उसमें साइन थीटा को भी टेन थीटा के बराबर कर दिया। You can take this assumption as number two. तो आपका जो पाथ डिफरेंस है, now path difference will become, थोड़ा सा और सिंपल हो जाएगी लाइफ। तो delta x is equal to d tan theta. तो पाथ डिफरेंस अब यहाँ पर हो चुका है डी टेन थीटा के बराबर। तो कई बार क्या होता है कि ये वाई जो है स्मॉल होने से काम चलता नहीं, हमें जो पैटर्न मिलता है थोड़ा दूर दूर मिलता है, तो फिर उस केस में ये वाला कई बार लगता है डी साइन थीटा। और मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये मान के चलो कि 95-96% जो क्वेश्चंस होंगे उसमें ये d tan theta easily work करता है। लेकिन हमें डेटास को थोड़ा सा देख लेना होगा कि डेटास क्या हमें यहाँ पर उस तरीके का अलाउ कर रहे हैं कि हम इन अजम्पशंस को अप्लाई कर पाएँ या नहीं कर पाएँ। तो उसके अकॉर्डिंगली <coughs> तो जो स्टैंडर्ड रिजल्ट्स हैं वो स्टैंडर्ड रिजल्ट्स यही हैं अंडर दिस अजम्पशन। आप पाथ डिफरेंस को इसके बराबर लिख सकते हो, ठीक है। अब हम इसके बाद आगे चलते हैं। इसके बाद अब आगे क्या है यहाँ पर, तो आगे यहाँ पर यह है कि आपने पाथ डिफरेंस निकाल लिया, बहुत अच्छा किया। अब पाथ डिफरेंस निकालने के बाद में आपको ये देखना है कि जो स्क्रीन है उस स्क्रीन पे कहाँ कहाँ पर मैक्सिमा मिनिमा ये सब बन रहा है। अब क्योंकि आपने डी टेन थीटा के बराबर इसको लिख ही लिया है तो अब फर्दर यहाँ पर थोड़ा और सिंप्लीफाई कर सकते हो इसको। जो टेन थीटा है, टेन थीटा की वैल्यू लिखना आसान है यहाँ पर इस ट्राइंगल में आप देखो टेन थीटा क्या हो जाएगा, वाई बाई कैपिटल डी हो जाएगा। तो यहाँ पे you can write it as d y by capital D.
ठीक है, आप इसको इस तरीके से यहाँ पर लिख सकते हो। तो delta x is equal to D y by capital D, यहाँ पर ये आ जाएगा। इस आंसर को आप एक डिफरेंट तरीके से भी ऑब्टेन कर सकते हो, अज्यूमिंग कि आपके ये दोनों अजम्पशंस वैलिड है। अगर ये दोनों अजम्पशंस वैलिड है, you can also obtain this expression, क्योंकि ये सब कुछ ज्योमेट्री है, ज्योमेट्रिकल स्किल्स हैं आपकी, या फिर जो अप्रोक्सीमेशन की स्किल्स हैं वो हैं, वो स्किल्स अगर आप यहाँ पर यूज़ करते हो तो और भी कई तरीके निकाले जा सकते हैं, जिसमें एक तरीका ये भी हो सकता है। ठीक है, ये जस्ट हम पाथ डिफरेंस की बात कर रहे हैं अभी फ़िलहाल। तो एक दूसरा मेथड मैं यहाँ पर बता देता हूँ जिससे आप यहाँ पर ये निकाल सकते हो, लेकिन उसको जनरली हम बहुत ही रेयर ही कभी अप्लाई करते हैं, जस्ट केवल बस केवल एक मैथमेटिकली दिखाने के पर्पज़ से हो जाएगा। जो पाथ डिफरेंस है वो आपका S two P minus S one P है। ठीक है, तो जो पाथ डिफरेंस है वो S two P minus S one P है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि मैं एक टर्म यहाँ पर लिख रहा हूँ S two P whole square minus S one P whole square. इसको लिखा जा सकता है S two P minus S one P into S two P plus S one P. ठीक है, आप ये लिख सकते हो इसको इजीली। आपका फोकस इस पे S two P minus S one P निकालने पर है। अब ये देखो कि जो S two P plus S one P है, अब क्योंकि यहाँ पर <clears throat> अगर आप बहुत ऊपर तक नहीं जा रहे हो, ठीक है, यहाँ पे जो S one P S two P जो होंगे बहुत इसके नज़दीक नज़दीक ही होंगे, अगर एंगल बहुत छोटा है तो इसके बहुत नज़दीक नज़दीक ही होंगे। तो आप बोल सकते हो कि जो एस टू पी है this is nearly equal to capital D, जो एस वन पी है this is also nearly equal to capital D. तो ये पूरा जो S two P plus S one P है एक तरीके से टू डी के बराबर हो जाएगा, this is equal to two D. तो further you can write S two P minus S one P. तो नीचे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टू डी, ठीक है, ये मैंने पहुँचा दिया यहाँ पर इसके नीचे, तो नीचे तो यहाँ पे आ गया टू डी। अब एस टू पी को मुझे यहाँ पे कुछ लिखना होगा, तो एस टू पी को आप यहाँ पर क्या लिखोगे, एस टू पी का होल स्क्वायर है, तो एस टू पी ये पूरी डिस्टेंस है, एस टू पी ये एक तरीके से हाइपोटेनियस है। आप राइट एंगल ट्राइंगल बना लो, मैं बना नहीं रहा हूँ यहाँ पर, डायग्राम का कचड़ा हो जाएगा, तो यहाँ पर आप बस इमेजिन करते चलो मेरे साथ साथ। तो एस टू पी, ये एस टू पी यहाँ पर है, तो यहाँ पर ये बेस हो गया और ये परपेंडिकुलर टाइप की चीज़ हो गई, ये तो हो जाएगा कैपिटल डी, और ये फिर यहाँ पर हो जाएगा y plus D by two, ठीक है, ये जो डिस्टेंस है वो स्मॉल डी बाई टू हो जाएगा, ये this is small D by two. तो एस टू पी को मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ आगे, <clears throat> हाइपोटेनस था यहाँ पर ये, तो this will become y plus D by two square plus D square, ठीक है, ये आपका एस टू पी हो गया।
स्क्वायरिंग थी इसलिए हम अंडर रूट लगाने से बच गए, ठीक है। यही आइडिया था यहाँ पर इस केस, आप अंडर रूट से बच जाओ क्योंकि अंडर रूट जैसे ही आएगा तो फिर हम भागने की कोशिश करेंगे अंडर रूट से। फिर एस वन पी जो आप यहाँ पर लिखोगे तो you can write S one P, ये आपका हाइपोटेनस हो गया यहाँ पर इसमें, और फिर उसके बाद में इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर। अब ये जो है यहाँ से यहीं तक है, तो यहाँ तक के लिए क्या करोगे, इस पूरे वाई में से ये डी बाई टू हटा दो। तो ये सब टेक्निक्स थोड़ी सी माइंड में रहनी चाहिए, जिससे कभी कभार हो सकता है कि यूज़ करना पड़ जाए थोड़ा यहाँ पर कि किस तरीके से पाइथागोरस यूज़ करते हैं। तो ये आपका y minus D by two type का हो जाएगा एक तो, और एक तो वही डी स्क्वायर आ जाएगा, ये कैपिटल डी स्क्वायर तो कैंसिल हो जाएगा, तो this capital D square will be cancelled. ऊपर A square minus B square है, तो चाहो तो आप इसको ओपन कर लो या फिर डायरेक्टली आप यहाँ पर ए प्लस बी और ए माइनस बी करके आ, आगे आंसर लिखो फिर इसमें। तो जब मैं ए प्लस बी करूँगा तो यहाँ पे टू वाई आ जाएगा, और फिर उसका जब आप यहाँ पर ए माइनस बी वगैरह करोगे तो डी बाई टू और डी बाई टू जुड़ जाएंगे तो ये डी हो जाएगा, और यहाँ पे टू डी, ये टू और टू कैंसिल हो गया। तो अगेन आप देख सकते हो कि यहाँ पे D Y by capital D, ये पार्ट डिफरेंस का यहाँ पे आंसर आ जाएगा। और इस आंसर को निकालने में हमने यहाँ पर थीटा को स्मॉल मानते हुए और ये सब कुछ करते हुए यहाँ पर इसमें वो सारे अप्रोक्सीमेशन इसमें यूज़ कर लिए हैं। तो पार्ट डिफरेंस हमने इसमें कैलकुलेट कर लिया है अंडर टू एजम्पशंस, तो डी टेन थीटा और डी टेन थीटा के बाद में डी वाई बाई डी। अब इसके बाद में हमें आगे कैलकुलेशंस करने के स्क्रीन पे वो लोकेशंस क्या होंगे जहाँ पर हमें ब्राइट मिलेगा, जहाँ पे हमें डार्क फ्रिंजेस मिलेंगी। तो सबसे पहले यहाँ पर फॉर मैक्सिमा, ब्राइट फ्रिंजेस जहाँ पे मिलती हैं, जहाँ पे ब्राइट स्पॉट्स मिलते हैं, उसको मैक्सिमा बोल देते हैं। तो फॉर मैक्सिमा, मैक्सिमा के लिए हमें यहाँ पर जो ये पार्ट डिफरेंस है उस पार्ट डिफरेंस को लिखना पड़ेगा एन लैम्डा के equal. Lambda is the wavelength. तो पार्ट डिफरेंस यहाँ पे D Y by capital D, this is equal to N lambda. यहाँ से आप वो वाई निकाल सकते हो, तो वाई यहाँ पर हो जाएगा N lambda capital D by small D, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका पार्ट डिफरेंस, ये वाई निकल कर के आ गया। अब यहाँ पे टिपिकल लोकेशन, जैसे आप एन को जीरो वन टू थ्री इस तरीके से रख सकते हैं, तो एन जीरो वन टू थ्री इस तरीके से आप इसमें रख लो, तो उससे आपको वाई यहाँ पर मिल जाएगा। जीरो मिल गया एक तो वाई, वाई जीरो का मतलब है कि जो आपका ओ पॉइंट है वही, और ये तो वैसे भी होना चाहिए क्योंकि एस वन से ओ तक जो रेस पहुँचेंगे और एस टू से ओ तक जो रेस पहुँचेंगी उनमें कोई पार्ट डिफरेंस नहीं है, पार्ट डिफरेंस जीरो है। अगर पार्ट डिफरेंस जीरो है तो यहाँ पर ये सेम फेज में यहाँ पर पहुँचेंगे, तो वाई इज़ ज़ीरो. फिर उसके बाद में अगला हो जाएगा Y lambda D by small D, उसके बाद में हो जाएगा ट्वाइस, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हो कि आपको यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस मिलते जा रहे हैं। इन लोकेशंस के बीच में, और यहाँ पर आप एन को अगर नेगेटिव कर दो, जिस तरीके से ऊपर मिल रहा है उस तरीके से आपको नीचे भी यहाँ पर इस तरीके का मिलता चला जाएगा। तो जैसे पॉइंट्स ऊपर मिलेंगे बिल्कुल, क्योंकि सिमेट्री है तो वैसे पॉइंट बिल्कुल यहाँ पर नीचे मिलते चले जाएंगे। तो उन पॉइंट्स को मैं यहाँ पर लोकेट करूँगा, उससे पहले मिनिमा यहाँ पर एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं। तो फॉर मिनिमा, मिनिमा हमको कहाँ कहाँ पे मिल रहा है, या जो डार्क फ्रिंजेस हैं, डार्क स्पॉट्स हैं, वो कहाँ कहाँ पर हमको मिल रहे हैं इसमें। तो उसके लिए जो पाथ डिफरेंस है वो पाथ डिफरेंस यहाँ पर कुछ इस तरीके का होना चाहिए। तो path difference lambda by two का ऑड मल्टीपल, तो ऑड के लिए आप टू एन प्लस वन यूज़ कर लो, टू एन माइनस वन यूज़ कर लो, doesn't matter, lambda by two. अब यहाँ पर ये पाथ डिफरेंस हो गया, इसको आप यहाँ पर डी वाई बाई डी के बराबर रख दो, तो उससे आपको वाई की वैल्यूज़ यहाँ पर मिलने स्टार्ट हो जाएंगी। तो वाई की वैल्यू यहाँ पे लैम्डा कैपिटल डी और यहाँ पर आपका ये टू एन प्लस वन था इसके साथ में डिवाइडेड बाय टू डी। अब इसमें एन की आप वैल्यूज़ पुट करते चलो और आपको वाई की वैल्यूज़ मिलते चले जाएंगे। तो एन यहाँ पर भी जीरो वन टू थ्री इस तरह से आप पुट कर सकते हो, तो एन जीरो वन टू इस तरीके से आप यहाँ पर पुट कर लो, तो यहाँ पर आपको वाई की वैल्यू मिल जाएंगे जहाँ पर ये मिनिमा के लोकेशंस हैं। तो एन को अगर मैं जीरो पुट करता हूँ तो एन को जीरो पुट करने के बाद में lambda capital D by two D, N को अगर मैं वन पुट करता हूँ तो टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, three lambda D by two D, ठीक है। इस तरीके से five lambda D by two D. तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस आपको मिलते चले जाएंगे। थोड़ा इन लोकेशंस को मैं यहाँ पर स्क्रीन पे रिप्रेजेंट कर देता हूँ। तो स्क्रीन पे जो लोकेशंस हैं तो रेड से मैं रिप्रेजेंट कर देता हूँ यहाँ पे जो ब्राइट स्पॉट्स हैं वो। तो ब्राइट स्पॉट पहला तो आपको यहीं पर ही मिल गया, ये मिल गया ब्राइट स्पॉट। उसके बाद में अगला जो आपको ब्राइट स्पॉट मिल रहा है, नेक्स्ट ब्राइट, पहला ब्राइट स्पॉट तो यहीं पे मिल गया, अगला ब्राइट स्पॉट फिर आपको यहाँ कहीं पे लेट से मिल गया, फिर अगला ब्राइट स्पॉट यहाँ कहीं पे मिल गया। कितने डिस्टेंस से मिल रहा है यहाँ पे, पहला जीरो डिस्टेंस, दूसरा लैम्डा डी बाई डी, फिर उसके बाद आप देखो वापस से उतने डिस्टेंस है, ये जो कॉन्जिक्यूटिव डिस्टेंसेज आ रहे हैं ये भी बराबर बराबर से आ रहे हैं। फिर आपको ये मिल गया, फिर आपको यहाँ पर ये मिल गया, इस तरीके से आपको ये ब्राइट स्पॉट्स मिल रहे हैं। बिल्कुल वैसे के वैसे आपको नीचे भी मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपके ब्राइट स्पॉट्स यहाँ पर मिलते जा रहे हैं, ठीक है। These are your bright spots. इसके बाद में जो डार्क स्पॉट्स हैं उन डार्क स्पॉट्स को मैं लेट से ब्लैक से रिप्रेजेंट कर देता हूँ यहाँ पर। तो जीरो के बाद में यहाँ पर आपको मिला यहाँ पे ब्राइट स्पॉट, ठीक है। ब्राइट स्पॉट का मतलब वहाँ पे आपको मैक्सिमम इंटेंसिटी मिल रही है, जो मैक्सिमम पॉसिबल हो सकती है वो। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर एक तरीके से आप ये देखो कि ये जो पॉइंट आप ये, ये जो y इज इक्वल टू ये जो लोकेशन है, ये लोकेशन बिल्कुल इन दोनों के बीच में है। फिर उसके बाद में ये जो अगली लोकेशन थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू यहाँ पे वन और टू, तो वन और टू के बीच में थ्री बाई टू, तो बिल्कुल बीचों बीच है। तो बिल्कुल इनके बीचों बीच और बिल्कुल एग्जैक्टली बीचों बीच यहाँ पर आपको ये डार्क स्पॉट्स यहाँ पर मिल रहे हैं। You are getting dark spots exactly in the middle, ठीक है। उसी तरीके से नीचे भी, तो इनको आप लेबल कर सकते हो इस तरीके से।
कि यहाँ पर ये ब्राइट स्पॉट मिला, फिर ब्राइट स्पॉट मिला, फिर ब्राइट स्पॉट मिला, फिर ब्राइट स्पॉट मिला, फिर ब्राइट स्पॉट मिला, यहाँ पर ये ब्राइट स्पॉट, फिर ये ब्राइट स्पॉट, इस तरीके से ब्राइट स्पॉट्स और इनके बिल्कुल बीचों बीच चलते जाओ डार्क स्पॉट मिलते जा रहे हैं। डार्क स्पॉट मिल गया, यहाँ पे डार्क स्पॉट मिल गया, यहाँ डार्क स्पॉट, ये एक डार्क स्पॉट हो गया। तो इस तरीके से ब्राइट डार्क ब्राइट डार्क का आपको पूरा एक पैटर्न यहाँ पर इस तरीके से मिल रहा है इसमें। तो you are getting this kind of pattern. अब ये पैटर्न तो यहाँ पे ठीक है मिल रहा है यहाँ पर इसमें। यहाँ पे पार्ट डिफरेंसेस को अगर मैं दिखाना चाहूँ कि पार्ट डिफरेंसेस यहाँ पे किस तरीके के हैं, तो एग्जैक्टली जो ओ वाला पॉइंट है यहाँ पर पार्ट डिफरेंस आपका कितना मिल रहा है आपको जीरो, यहाँ पर पार्ट डिफरेंस जीरो। जो ये वाला ब्राइट है यहाँ पर पार्ट डिफरेंस आपको कितना मिलेगा, तो इस ब्राइट पे पार्ट डिफरेंस आपको मिलेगा लैम्डा के बराबर, n is equal to one है यहाँ पर बेसिकली। तो यहाँ पे पार्ट डिफरेंस एक तरीके से लैम्डा के बराबर मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पर जो पार्ट डिफरेंस है वो यहाँ पर आपको टू लैम्डा के बराबर मिल रहा है। अब यहाँ पे जीरो पार्ट डिफरेंस मिला था, यहाँ पे लैम्डा पार्ट डिफरेंस मिला है। एग्जैक्टली बीच में यहाँ पर आपको lambda by two part difference वाला पॉइंट मिल रहा है जहाँ पे डार्क मिल रहा है आपको। यहाँ पे three lambda by two part difference मिल रहा है। इस तरीके से आपको ये डिफरेंट डिफरेंट पार्ट डिफरेंसेस के हिसाब से यहाँ पर ये पॉइंट्स मिलते जा रहे हैं। अब इन्हीं को थोड़ा सा और डिटेल में भी यहाँ पर हम आगे इसमें देखेंगे। तो जो बेसिक कैलकुलेशंस हैं कि मैक्सिमा कहाँ पे बन रहा है, मिनिमा यहाँ पर कहाँ पे बन रहा है, वो कैलकुलेशंस हमने यहाँ पे कर ली हैं। और जो भी पार्ट डिफरेंस जहाँ पर मिलेगा उसके अकॉर्डिंगली हमें इंटेंसिटी कितनी मिलेगी, तो ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि इंटेंसिटी जो मिलती है वो उसका फॉर्मूला यहाँ पे ये हो जाता है I one plus I two plus two root I one I two cos delta phi. तो delta phi here is phase difference. तो फेज डिफरेंस आप यहाँ पर रखते जाओगे पार्ट डिफरेंस के अकॉर्डिंगली, तो डेल्टा फाई जो होता है वो two pi by lambda into delta x हो जाता है। तो जो भी आपका डेल्टा एक्स आएगा उसके अकॉर्डिंगली आप डेल्टा फाई कैलकुलेट कर लोगे और डेल्टा फाई का यूज़ यहाँ पे करके आप इंटेंसिटी निकाल सकते हो। अगर दोनों की इंटेंसिटी बराबर है, आई वन आई टू अगर बराबर है, तो उस केस में आई का जो आंसर मिल जाता है वो four I naught cos square delta phi by two. और जनरली एक अच्छा पैटर्न मिलने के लिए ज़रूरी है कि जो मिनिमम इंटेंसिटी हो वो जीरो हो और जो मैक्सिमम इंटेंसिटी हो वो तो फोर आई नॉट हो जाएगी। फिर उस केस में जीरो होने से फ़ायदा ये होता है कि एग्जैक्टली पता चल जाता है कि वहीं पे डार्क है। अगर मान लीजिए आई वन आई टू बराबर नहीं है तो फिर क्या होगा कि उनका डिफरेंस आना स्टार्ट हो जाएगा जहाँ पर आपको मिनिमम मिल रहा है। तो मिनिमम पे अगर डिफरेंस मिलेगा तो पूरी तरीके से डार्क नहीं हो पाएगा। <clears throat> अगर पूरी तरीके से डार्क नहीं हो पाएगा तो एक अच्छा पैटर्न नहीं बोला जाएगा, ठीक है। वहाँ पर ठीक है मिनिमम मिल रहा है, मैक्सिमम मिल रहा है, लेकिन एक अच्छे पैटर्न के लिए ज़रूरी है कि पैटर्न थोड़ा कॉन्ट्रास्टिंग हो। तो जहाँ पे अगर बिल्कुल कंप्लीटली डार्क होगा तो पैटर्न कॉन्ट्रास्टिंग होगा और अच्छी तरीके से हम पैटर्न को देख करके समझ पाएंगे कि हाँ यही मिनिमा के लोकेशन है, यही मैक्सिमा के लोकेशन है। थोड़ा अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई हो पाएगा पैटर्न। तो अब तक हमने इसमें देख लिया कि कहाँ पे मैक्सिमा कहाँ पे मिनिमा बन रहे हैं और मैंने एक बड़ा सा डायग्राम यहाँ पर बना दिया जिसमें थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन हो, ठीक है, डिस्टेंस मेंटेन, और जिससे कि क्लैरिटी के साथ हम यहाँ पे इनको देख पाएँ। तो ये बिल्कुल सेंटर वाला पॉइंट है जहाँ पे ब्राइट मिल रहा है, उसके बाद डार्क, फिर ब्राइट, फिर डार्क।
यहाँ पर पाथ डिफरेंस जीरो मिल रहा है, ठीक है। और उसके बाद में ये जो ब्राइट मिल रहा है यहाँ पे पाथ डिफरेंस लैम्डा के बराबर मिल रहा है। आप ये देख सकते हो कि जैसे जैसे आप स्क्रीन पे ऊपर की तरफ चलते चले जा रहे हो पाथ डिफरेंस बढ़ता जा रहा है, क्योंकि पाथ डिफरेंस की शुरुआत यहाँ पर जीरो से हुई थी। तो अगर यहाँ पे जीरो शुरुआत हुई थी तो ऊपर जाओगे तब भी पाथ डिफरेंस बढ़ेगा। बस ऊपर जब जाओगे यहाँ पे तो एस टू को ज़्यादा चलना पड़ेगा, एस टू से जो रेज पहुँचेंगे उनको ज़्यादा चलना पड़ेगा, एस वन को कम चलना पड़ेगा। नीचे आओगे बिल्कुल वैसे के वैसे ही है, बस अब यहाँ पर क्या होगा, एस टू को कम चलना पड़ेगा और एस वन से जो रेज आ रही होंगी उनको ज़्यादा चलना पड़ेगा। ये जो यहाँ पे डिस्टेंस है इनके बीच में, अगर जैसे मैं दो ब्राइट के बीच में अगर यहाँ पे डिस्टेंस की बात करूँ तो ये डिस्टेंस कितना है, अभी जस्ट हमने देखा हुआ है इसको lambda capital D by small D. उसके बाद फिर दो ब्राइट्स के बीच में अगर मैं डिस्टेंस की बात करूँ तो lambda capital D by small D. Bright और डार्क के बीच में जो डिस्टेंस है अगर मैं उसकी बात करूँ यहाँ पे तो ये डिस्टेंस यहाँ पर है lambda capital D by small D. आप सीधा सीधा देख सकते हो कि हाफ हो जाता है यहाँ पर ये, ठीक है। तो this distance is directly half. तो बिल्कुल ये बीचों बीच मिड पॉइंट पर आपको यहाँ पर ये डार्क यानी कि मिनिमम वाले स्पॉट्स यहाँ पर मिलते जाएंगे। यहाँ पर इंटेंसिटी आपको मिल रही है, जहाँ पर मैक्सिमम है वहाँ पर इंटेंसिटी मिल रही है फोर आई नोट। अब ऐसा नहीं कि बीच में यहाँ पर कुछ भी नहीं है, बीच में भी यहाँ पर इंटरफेयर कर रहे हैं, लेकिन ना तो कंस्ट्रक्टिव हो रहा है ना डिस्ट्रक्टिव हो रहा है, बीच का कुछ हो रहा है। जैसे आप यहाँ पे थोड़ा ऊपर बढ़ोगे तो आपको इंटेंसिटी मिलेगी थ्री आई नोट, थोड़ा और ऊपर बढ़ोगे तो इंटेंसिटी मिलेगी थ्री आई नोट से कम, यानी टू आई नोट हो सकती है। फिर टू आई नोट से ऊपर बढ़ोगे तो आई नोट मिल जाएगी, आई नोट से फिर जीरो हो जाएगी, फिर वापस से इंटेंसिटी बढ़ेगी यहाँ पे तो बढ़ बढ़ के फिर वो फोर आई नोट हो जाएगी, फिर इंटेंसिटी घटेगी यहाँ पर इस तरीके से। तो यहाँ पर हर जगह पे कुछ ना कुछ इंटेंसिटी आपको मिलेगी। बस ये जो पॉइंट से यहाँ पे जीरो इंटेंसिटी मिल रही है, और वो भी जीरो तब मिलेगी जब दोनों से जो इंटेंसिटी निकल रही है वो बराबर हो, आई वन आई टू अगर बराबर हो तभी एग्जैक्टली जीरो मिलेगा, अदरवाइज ये भी जीरो नहीं मिलेगा। तो बीच में आपको three I naught, two I naught, I naught, zero, फिर जीरो के बाद फिर आई नोट, फिर टू आई नोट, फिर थ्री आई नोट, फिर जीरो, फिर फोर आई नोट, इस तरीके का एक कंटिन्यूअस टाइप का वेरिएशन पूरे इस पर आपको यहाँ पर मिलेगा। कुछ एक टर्म्स यहाँ पर हम और डिफाइन कर लेते हैं यहाँ पर इसमें। तो एक टर्म यहाँ पर हम डिफाइन कर रहे हैं जिसको बोलते हैं फ्रिंज विड्थ। फ्रिंज विड्थ, तो दिस इज फ्रिंज विड्थ को यहाँ पर हम कुछ इस तरह से डिफाइन कर रहे हैं। This is minimum distance between, minimum distance between two consecutive, two consecutive, sorry, two consecutive maxima और मिनिमा। ठीक है, मैक्सिमा और मिनिमा, या तो दो मैक्सिमा के बीच का कॉन्सेक्यूटिव डिस्टेंस देख लो या दो मिनिमा के बीच का कॉन्सेक्यूटिव डिस्टेंस देख लो, ये डिस्टेंसेस बराबर आएंगे यहाँ पर इसमें। और क्योंकि ये बराबर आ रहे हैं इसीलिए इसको डिफाइन करने का मतलब है, अगर मान लीजिए ये वाला ब्राइट और ये वाला ब्राइट, इनके बीच में गैप ये इतना होता, और फिर ये ब्राइट और ये ब्राइट इसके बीच में गैप अगर कुछ और होता, तो फिर हम ये इस गैप को डिफाइन करने का मतलब ही नहीं था। तो ये जो इस तरीके के यहाँ पे गैप्स हैं, ये गैप्स क्योंकि बराबर बराबर आ रहे हैं इसलिए इनको डिफाइन कर रहे हैं और हम याद भी रखेंगे। फ्रिंज विड्थ को जनरली बीटा से रिप्रेजेंट करते हैं।
तो बीटा जैसे डायग्राम में मुझे यहाँ पे दिख भी रहा है, या फिर इसको आप थोड़ा प्रॉपर वे में कैलकुलेट करना चाहो तो यहाँ पर आप यहाँ पर इसको ऐसे कर सकते हो Y N minus Y N minus one. Y N यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि जो एनथ यहाँ पे ब्राइट फ्रिंज है उसका यहाँ पे कितना डिस्टेंस है और जो एन माइनस वन वाला है उसका जस्ट पहले वाला है उसमें कितना डिस्टेंस है। अभी जो टर्म्स हैं वो टर्म्स किस तरीके से रखी जाती है इनको भी थोड़ा सा समझते चलते हैं। यहाँ पे जो delta x is equal to zero है इसको बोला जाता है, जहाँ पे पाथ डिफरेंस जीरो होता है उसको बोलते हैं सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज, या इसको बोल देते हैं सेंट्रल मैक्सिमा, क्योंकि इसके ऊपर और नीचे सिमेट्री रहती है, एक जैसा पैटर्न रहता है इसके ऊपर इसके नीचे। जहाँ पे delta x is equal to, जैसे जो भी आपका यहाँ पे मैक्सिमा वगैरह बनता है वहाँ पे डेल्टा एक्स हो जाता है एन लैम्डा, तो एन जिसके लिए वन होगा जहाँ पे पाथ डिफरेंस लैम्डा के बराबर आएगा, तो n is equal to one वाले को बोलते हैं this is called first order maxima, इसको बोलते हैं फर्स्ट मैक्सिमा या फिर फर्स्ट ऑर्डर मैक्सिमा। इसी तरीके से जहाँ पे delta x is equal to lambda आ रहा है वहाँ पर इसको बोलेंगे second order maxima, this is called second order maxima. Central और फर्स्ट ऑर्डर मैक्सिमा के बीच में ये जो मिनिमा आ रहा है इसको बोलेंगे फर्स्ट मिनिमा, ठीक है, this is first minima, this is your second minima. इस तरीके से यहाँ पर ये टर्म्स डिफाइन कर दिए गए हैं। तो जो भी यहाँ पर आपका ब्राइट फ्रिंज है delta x is equal to n lambda, n is equal to one, ये हो गया आपका first maxima, n is equal to two, ये हो जाएगा सेकेंड मैक्सिमा। इस तरीके से टर्म्स को हम यहाँ पर बोलते थे। तो n is equal to one two three इसके हिसाब से first order maxima, second order maxima, इस तरीके से। तो ये एनथ ऑर्डर मैक्सिमा है और ये एन माइनस वन वाला है। तो जो वाई एन है, वाई एन कहाँ पर होगा, तो एन हमने पहले भी कैलकुलेशन कर रखी है इसके, तो n lambda d by d, और ये कहाँ पर होगा तो n minus one lambda d by d, इसके लिए वाई इतना हो जाएगा। अब दोनों का डिफरेंस ले लो, एन वगैरह कैंसिल हो जाएंगे, लैम्डा डी बाई डी आ जाएगा। इसको डायरेक्टली आप यहाँ से देख करके भी लिख सकते थे, लेकिन एक प्रॉपर कैलकुलेशन यहाँ पे इसमें कर ली गई है इसकी। और ये डिपेंड नहीं कर रहा है एन पे और इन चीज़ों पे डिपेंड नहीं कर रहा है, ये कांस्टेंट क्वांटिटी है। इसका मतलब है कि फ्रिंज विड्थ यहाँ पर कांस्टेंट है। दो कॉन्जिक्यूटिव ब्राइट या जो दो कॉन्जिक्यूटिव डार्क के बीच में अगर आप ये गैप निकालोगे वो गैप हमेशा फिक्स आएगा lambda capital D by small d. तो you must remember this formula, इस फार्मूले को आप यहाँ पर याद रखो। और अगर आपको ध्यान हो तो हमने स्टार्टिंग में एक अप्रोक्सीमेशन एक और लिया था कि जो लैम्डा है वो lambda much much less than d होना चाहिए, ठीक है, स्मॉल डी जो होना चाहिए काफ़ी बड़ा होना चाहिए लैम्डा कंपैरिजन में। तो आप ये देखो कि लैम्डा बाई डी अगर ये much much less than one है, अगर ये जो रेशियो अगर ये much much less than one है तो बीटा आपको कम मिलेगा यहाँ पर, ठीक है।
अगर बीटा कम मिलेगा तो फिर आपको स्क्रीन पे ज़्यादा ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप हमेशा यहाँ पर अभी याद रखो कि हम किन केसेस को डील कर रहे हैं। हम थीटा स्मॉल वाले केसेस से यहाँ तक पहुँचे हैं। ये सारा जो पाथ डिफरेंस और ये सब कुछ आया है वो थीटा स्मॉल वाले केसेस से ही आया है। और थीटा स्मॉल का मतलब हमें स्क्रीन पे ज़्यादा ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। किसके कंपैरिजन में? कैपिटल डी के कंपैरिजन में। तो उसके लिए जो लैम्डा बाई डी का जो फैक्टर यहाँ पर दिख रहा है ये काफ़ी छोटा होना चाहिए एक्स वन के कंपैरिजन में। तो ये अप्रॉक्सीमेशन यहाँ पर वैलिड है, यानी कि हमने यहाँ पे जो d tan theta d y by d और ये सब कुछ किया और ये जो फार्मूलाज डिफाइन कर रहे हैं वो उसमें ये वाला जो अप्रॉक्सीमेशन है ये भी इनबिल्ट हो गया है। तो जो हमने स्टार्टिंग में वो सारा लिखा था सीरीज, उसमें ये वाली चीज़ भी क्लियर हो गई कि जो लैम्डा होना चाहिए that is much much less than small d क्यों होना चाहिए, ये चीज़ भी यहाँ से क्लियर हो रही है। तो ये होगा तभी यहाँ पर बीटा स्मॉल हो पाएगा, बीटा स्मॉल, और बीटा अगर स्मॉल हो पाएगा तो हमको स्क्रीन पे ज़्यादा ऊपर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर हम ज़्यादा ऊपर जाएंगे स्क्रीन पे तो फिर थीटा बड़ा हो जाएगा और फिर वो हमारे अप्रॉक्सीमेशन जो है वो फेल हो जाएंगे। जहाँ पे अप्रॉक्सीमेशन फेल होंगे हम उनको भी देखेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल हम स्टैंडर्ड केसेस को ही देख रहे हैं जो यूजुअली हमसे पूछे जाते हैं। तो this is your fringe width. Screen पे दो ब्राइट कॉन्जिक्यूटिव ब्राइट या दो कॉन्जिक्यूटिव डार्क के बीच में जो गैप होता है उस गैप को हम बोलते हैं फ्रिंज विड्थ। अब इसके बाद में एक टर्म और यहाँ पे हम डिफाइन कर रहे हैं जिसको हम बोलेंगे angular fringe width. Angular fringe width, जैसे मान लीजिए अगर मैं यहाँ से <clears throat> ये ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पर ये सपोज एक ब्राइट यहाँ कहीं पर है, ये एक ब्राइट है और एक ब्राइट फिर अगला यहाँ पर ये है। तो ये जो एंगल यहाँ पे दो कॉन्जिक्यूटिव को मैंने मिलाया और ये जो एंगल यहाँ पर मेरे को मिल रहा है इसी को बोल देते हैं, इस थीटा को यहाँ बोल देते हैं दिस थीटा इज कॉल्ड, इस थीटा को मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट कर देता हूँ, let's say this theta is represented using phi. तो ये जो फाई है वो एंगुलर फ्रिंज विड्थ हो गई। तो this is the angular separation between two consecutive bright fringe या डार्क फ्रिंज के लिए भी करेंगे तो वही आएगा। तो let us define this term, it is angular separation, angular separation between two consecutive maxima या मिनिमा, जो भी आप लिखना चाहो, किसी से भी आप कैलकुलेशन करो सबसे वही आएगा, मैक्सिमा मिनिमा।
क्या वैल्यू बनेगी इसके, तो इसके जो वैल्यू बनेगी यहाँ पर उसको आप इस तरीके से कैलकुलेट कर लो कि फाई इज़ इक्वल टू, तो एक तो आप यहाँ पर इसके लिए थीटा निकालो कि इसके लिए थीटा की वैल्यू क्या होगी, और एक इसके लिए थीटा की वैल्यू निकालो, दोनों थीटा को आप माइनस कर दो। एक को मैं theta for nth order bright fringe बोल देता हूँ और एक को मैं एन माइनस वन के लिए लिख देता हूँ। अब जो थीटा यहाँ पे होता है, टेन थीटा आपको पता है कि वाई बाई डी होता है, tan theta is y by d, और टेन थीटा और थीटा वगैरह सब बराबर है क्योंकि थीटा स्मॉल लेके चल रहे हैं। तो यहाँ पे ये वाई एन बाई डी हो जाएगा, ये y n minus one by d हो जाएगा। इसको अगर आप ध्यान से देखो तो y n minus y n minus one, तो कंसेक्यूटिव दो ब्राइट फ्रिंजेस के बीच का गैप बीटा हो गया, बीटा बाई डी के बराबर हो जाएगा ये। तो this angular fringe width is equal to beta by d, और बीटा बाई डी अगर आप यहाँ पर करोगे तो लैम्डा बाई डी हो जाएगा। और आप देख लो कि एंगल स्मॉल या जो सेपरेशन है वो स्मॉल तभी हो पाएगा व्हेन दिस इज फॉलोड, जब यहाँ पर ये होगा लैम्डा बाई डी। तो यहाँ पर ये एंगुलर फ्रिंज विड्थ हो गया, this is the fringe width, इसको सिर्फ फ्रिंज विड्थ बोल देते हैं यहाँ पे, और इसको बोल देते हैं angular fringe width. This is angular separation and this is this separation on this screen. Screen पे जो सेपरेशन जिसको हम वाई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो है यहाँ पर ये। अब इसमें जो पार्ट डिफरेंसेस है, पार्ट डिफरेंसेस जैसे यहाँ पे जीरो था, यहाँ पे लैम्डा हो गया था, यहाँ पे फिर टू लैम्डा हो गया था, तो बीच में आपको हर तरीके के पार्ट डिफरेंसेस मिलेंगे। जैसे यहाँ कहीं पे आपको lambda by let's say lambda by four मिल जाएगा, कहीं पे आपको लैम्डा बाई टू मिल जाएगा, लैम्डा बाई थ्री मिल जाएगा, लैम्डा बाई सिक्स मिल जाएगा। इसके बाद जब एक लैम्डा आपने कवर कर लिया तो उसके बाद में लैम्डा से लेकर टू लैम्डा के बीच में उसी तरीके के पॉइंट्स मिलेंगे। जो पॉइंट लैम्डा बाई, जिस तरीके का पॉइंट लैम्डा बाई फोर होगा उसी तरीके का point lambda plus lambda by four भी होगा। तो जहाँ पे लैम्डा बाई फोर आ रहा है दैट इज़ इक्विवेलेंट टू, ठीक है, मैं यहाँ पर इक्विवेलेंट का यहाँ पर साइन लगा रहा हूँ, lambda plus lambda by four, क्योंकि लैम्डा तक तो फिर वही चीज़ रिपीट होने स्टार्ट हो जाएगी लैम्डा के बाद में। तो लैम्डा बाई फोर अगर पार्ट डिफरेंस है तो यहाँ पर भी वही होगा जो यहाँ पर होगा, जहाँ पे lambda plus lambda by four है, and this is equivalent to two lambda plus lambda by four. ठीक है, तो इनका ध्यान रखेंगे यहाँ पे, क्योंकि एक बार लैम्डा आ गया तो उसके बाद में फिर लैम्डा से लेकर टू लैम्डा के बीच में वापस से वही सारी चीज़ें होंगी जो जीरो से लैम्डा के बीच में हुई है, फिर टू लैम्डा से लेकर थ्री लैम्डा के बीच में वही सारी चीज़ें हो, होंगी जो कि लैम्डा से टू लैम्डा के बीच में हुई यहाँ पर। उसी तरीके से एग्जैक्टली यहाँ पर नीचे भी चलता चला जाएगा कि नीचे भी यहाँ पर जो पैटर्न जिस तरीके से ऊपर मिल रहा है एग्जैक्टली उसी तरीके का पैटर्न यहाँ पर नीचे भी आएगा। तो हमने ये देख लिया कि कहाँ पे मैक्सिमा मिनिमम होगा, उसके लोकेशन कैसे हम कैलकुलेट करेंगे। फिर उसके बाद टर्म हमने यहाँ पे एक देखा फ्रिंज विड्थ, एक टर्म हमने यहाँ पे देख लिया एंगुलर फ्रिंज विड्थ। अब हम इसके बाद में अब यहाँ पर ये देखेंगे कि क्या यहाँ पर हम जितने मन मर्जी उतने हमें यहाँ पे ब्राइट फ्रिंजेस मिलेंगे क्या। हमने तो यहाँ पे लिख दिया कि लैम्डा है, फिर टू लैम्डा है, फिर थ्री लैम्डा है, फिर फोर लैम्डा है, फिर five lambda, six lambda, seven, eight, nine, ten. क्या ये जितने भी हम लिखते जा रहे हैं क्या सब मिलेंगे हमको? क्या हमें किस हायर ऑर्डर मैक्सिमा तक हमको मैक्सिमाज मिलेंगे? ठीक है, तो इसको हमें यहाँ पर देख लेना होगा कि मैक्सिमम कहाँ तक हम जाएँ। क्या हमको हंड्रेड ऑर्डर का मैक्सिमम मिलेगा जहाँ पे delta x is equal to hundred lambda होगा? क्या हमको टू हंड्रेड लैम्डा मिलेगा। ऑब्वियसली जितना हम ऊपर चलते चले जाएंगे उतना यहाँ पर हमारा थीटा का जो अप्रॉक्सीमेशन है वो थोड़ा सा गड़बड़ होता चला जाएगा। तो थोड़ा इन चीज़ों के ऊपर यहाँ पर हम नेक्स्ट स्लाइड में यहाँ पे थोड़ा देखने की कोशिश करेंगे कि कहाँ तक कितने मैक्सिमा मिलेंगे हमको। इस तरह के भी सवाल पूछे जाते हैं कि कितने मैक्सिमा मिलेंगे, कितना मिनिमम मिलेंगे, क्या लिमिट है या अनलिमिटेड है, कितने ही मिल सकते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे ये देखने में इंटरेस्टेड हैं कि हमें कितने मैक्सिमा तक मिल सकते हैं, कितने मिनिमा हमको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल सकते हैं यहाँ पर इसमें। तो उसके लिए हमें यहाँ पे अब देखना पड़ेगा कि जो पार्ट डिफरेंस है वो कहाँ तक जा सकता है, क्योंकि पार्ट डिफ-, पार्ट डिफरेंस को ही हम लोग बोलते हैं कि लैम्डा हो जाए, टू लैम्डा हो जाए, थ्री लैम्डा हो जाए, ठीक है। तो पार्ट डिफरेंस कहाँ तक जा सकता है, तो उसको थोड़ा सा मैं यहाँ पर समझना पड़ेगा कि पार्ट डिफरेंस कहाँ तक हम लेकर के जाएँ इसमें। तो पार्ट डिफरेंस जब भी आएगा वो एस टू पी और एस वन पी का डिफरेंस होगा, और वो डिफरेंस आप देखो डी साइन थीटा के बराबर है। और आप यहीं पे देखो कि साइन थीटा की जो मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है वो वन हो सकती है, और जब थीटा नाइन्टी डिग्री होगा तब। अब थीटा नाइन्टी डिग्री अगर आप इस डायग्राम में इमेजिन करो तो थीटा नाइन्टी डिग्री का मतलब इसको आप घुमाते जाओ, घुमाते जाओ, घुमाते जाओ, और ये पॉइंट चलता गया, चलता गया, चलता गया और इन्फिनिटी मिलेगा। इसका मतलब एक तो तरीका यहाँ पर ये है कि थीटा नाइन्टी डिग्री होगा तब जाके आपको डी मिलेगा। तो एक तरीके से आपको डी के बराबर पार्ट डिफरेंस भी नहीं मिलने वाला, पार्ट डिफरेंस जो मिलेगा वो स्मॉल डी से कम ही मिलेगा। या फिर आप ये देखो कि ये जो ट्राइंगल है ज्योमेट्रिकली, ये जो ट्राइंगल है S one P S two, ठीक है, ये जो ट्राइंगल बन रहा है यहाँ पे एस वन एस टू और पी से तीन पॉइंट से ट्राइंगल बनता है। तो इस ट्राइंगल में दो साइड का डिफरेंस, यानी कि अल्टीमेटली हमें इन दो साइड का डिफरेंस ही देखना है, चाहे ये पी पॉइंट ऊपर लो चाहे नीचे लो, तो हमेशा इन दोनों साइड का डिफरेंस होगा। और ट्राइंगल के अंदर जो दो साइड का डिफरेंस होता है वो थर्ड साइड से हमेशा कम ही होता है। दो साइड का जो समेशन होता है वो थर्ड साइड से ज़्यादा होता है, लेकिन दो साइड का जो डिफरेंस होता है, लेंथ का डिफरेंस, वो थर्ड साइड से हमेशा कम होता है। एक आप यहाँ से भी इसको ऑब्जर्व कर सकते हो। तो in triangle S one S two P the difference between two sides, ये जस्ट सिंपल ज्योमेट्री है, just between two sides S two P and S one P, इनके बीच का जो डिफरेंस होगा will be less than D. हमेशा ये जो डिफरेंस है वो डी से कम ही आएगा। तो आप यहाँ से डी साइन थीटा थीटा से आप देख सकते हो डायरेक्टली, या फिर इस ट्राइंगल की प्रॉपर्टी से देख सकते हो। तो इसका मतलब है कि जो पार्ट डिफरेंस है आपका, वो पार्ट डिफरेंस हमेशा डी से यहाँ पर कम ही होगा, ठीक है। Path difference will always be less than D. मैं इक्वलिटी नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि इक्वलिटी कहाँ पे मिलेगी, इन्फिनिटी पे। Delta x is equal to D जो मिलेगा मेरे को वो स्क्रीन पे फाइनाइट डिस्टेंस पे नहीं मिलेगा, मेरे को इनफाइनाइट डिस्टेंस में मिलेगा। तो at infinite distance on screen, जो कि होती नहीं है प्रैक्टिकली, तो at infinite distance on screen, तो एग्जैक्टली डी के बराबर आपको पार्ट डिफरेंस नहीं मिलने वाला है। तो इसका मतलब है कि पार्ट डिफरेंस पे एक लिमिटेशन आ गई। पार्ट डिफरेंस पर अगर एक लिमिटेशन आ रही है तो इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि आपको जो मैक्सिमा के ऑर्डर्स मिलने वाले हैं हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, कितने मैक्सिमा मिलेंगे उस पर भी एक लिमिटेशन आएगी।
कुछ एक वैल्यूज़ लेकर के हम इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको यहाँ पर जो डी है वो लेट से दे रखा है सपोज 400 लैम्डा के बराबर, यानी डी अभी भी लैम्डा के कंपैरिजन में काफ़ी बड़ा है। मैंने एक जो हमारा जनरल अजम्पशन होता है वही एक तरीके से अभी यहाँ पर लिया कि जो डी बाय लैम्डा है दैट इज़ 400। तो इसका मतलब यहाँ पर ये हुआ कि थ्योरेटिकली आपको मैक्सिमम, थ्योरेटिकली, ठीक है, प्रैक्टिकली नहीं, थ्योरेटिकली जो मैक्सिमम पाथ डिफरेंस मिलेगा 400 लैम्डा के बराबर मिलेगा, यानी 400 ऑर्डर का मैक्सिमम मिलेगा थ्योरेटिकली। लेकिन अगर हम प्रैक्टिकली देखें तो प्रैक्टिकली, और हम हमसे जब भी पूछा जाए कितने मैक्सिमम मिलेंगे तो हम इस प्रैक्टिकलिटी के हिसाब से आंसर करेंगे। प्रैक्टिकली मैक्सिमम जो ऑर्डर हमको मिलेगा, maximum order will be 399 lambda तक हमको मिलेगा, ठीक है। 399 लैम्डा के लिए हम थीटा वगैरह निकाल सकते हैं कि ये थीटा होना चाहिए, तो 399 लैम्डा तक का हमको मिलेगा, हमको 400, 401 ऑर्डर वाला मैक्सिमा नहीं मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो मैक्सिमम ऑर्डर जो मैक्सिमा का होगा वो ये रहेगा 399 लैम्डा, यानी कि यहाँ पे तो जीरो मिलेगा आपको, फिर लैम्डा वाला पॉइंट मिल जाएगा, 2 लैम्डा का पॉइंट मिल जाएगा, 3 लैम्डा का पॉइंट मिल जाएगा, 4 लैम्डा का पॉइंट मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर इस तरीके के मैक्सिमम मिलते चले जाएंगे। कितने टोटल मैक्सिमा आपको मिलेंगे यहाँ पे, टोटल नंबर ऑफ मैक्सिमा कितने मिलेंगे अगर ये वैल्यू मैंने ले रखी है, तो टोटल नंबर ऑफ मैक्सिमा जो आपको यहाँ पर मिलेंगे वो यहाँ पे हो जाएंगे, क्योंकि ये जीरो वाला है, जीरो के बाद में आपको 1 2 3 करके 399 मिल जाएंगे, तो जीरो के ऊपर 399 मिलेंगे, जीरो के नीचे 399 मिलेंगे, तो 2 इंटू थ्री नाइन्टी नाइन, ठीक है। और इस जीरो वाले को सेंट्रल मैक्सिमा को अगर आप यहाँ पे शामिल कर लो, तो सेंट्रल मैक्सिमा को शामिल कर लिया तो प्लस वन और कर दिया, तो इससे आपको जो नंबर ऑफ मैक्सिमा मिलेंगे वो कितने मिलेंगे, 799। तो 799 नंबर ऑफ मैक्सिमाज आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। मिनिमम भी आप काउंट कर सकते हो, बीच बीच में वहाँ पे मिनिमम मिलते चले जाएंगे, तो उसके हिसाब से आप मिनिमम काउंट कर सकते हो। ये हुआ, आप 400 वाला काउंट नहीं करेंगे, क्योंकि कई स्टूडेंट्स क्या करते हैं 400 वालों को काउंट करके तो ऊपर 400 नीचे 400 800 ये हो गया, और 1 जोड़ करके वो 801 आंसर कर देते हैं। तो यानी 400 वाले दो कट जाएंगे यहाँ पे और 799 हमको टोटल नंबर ऑफ मैक्सिमम मिलेंगे। अब इसमें अगला सवाल ये उठता है कि क्या हमारे वो थीटा काफ़ी स्मॉल है वो मेंटेन रहेगा क्या जब तक हम यहाँ तक पहुँचेंगे 399, 398 तक पहुँचेंगे, तो क्या वो थीटा मेंटेन रहेगा कम, कि थीटा काफ़ी कम है। तो जैसे मान लीजिए कि आप 300 के लिए कैलकुलेट करना चाहते हैं कि कहाँ पर 300 वाला मैक्सिमम मुझको मिलेगा, तो path difference three D sine theta, D sine theta को आप यहाँ पर लिखोगे कि this is equal to 300 lambda, तो 300 lambda d sine theta is equal 300 lambda लिखोगे अगर आपको 300 वाला चाहिए तो, कहाँ पर बन रहा है वो चाहिए तो। और डी है 400 लैम्डा, तो साइन थीटा फिर हो जाएगा थ्री बाई फोर, और साइन थीटा अगर थ्री बाई फोर हो रहा है तो इसका मतलब थीटा स्मॉल नहीं है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा हायर ऑर्डर मैक्सिमा तक जाओगे तो फिर ये जो थीटा स्मॉल वाला है वो सब कुछ हट जाएगा। आप 10 तक चले जाओ, 20 तक चले जाओ, 40 तक चले जाओ, 40 तक में भी यहाँ पर ये वन बाई टेन तो हो ही जाएगा, d by lambda one by ten हो जाएगा, तो 40 में भी दिक्कत आएगी। तो आपको मुझे लगता है कि 10 तक ही या 5 तक ही जाओगे तब तक वो थीटा बड़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि आप किस तरीके से नैरो रीजन में अगर बात करते हो तो नैरो रीजन में आपको थीटा किस तरीके से छोटा यहाँ पर रखना है, आपको ज़्यादा स्क्रीन पे इधर उधर ऊपर नहीं जाना है, तभी जाकर के आप यहाँ पर जो हमने फॉर्मूले डराइव किए हैं वो फॉर्मूले यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज़ फिर आपको यहाँ पे इसका यूज़ करना पड़ेगा, डी साइन थीटा का यूज़ करना पड़ेगा, डी टेन थीटा को छोड़ना पड़ेगा। अब एक तो मैंने यहाँ पे डी बाई लैम्डा को काफ़ी यहाँ पर बड़ा ले लिया, यहाँ पर इसमें जो जनरली हम मान के चलते हैं कई बार, लेकिन इस तरीके का भी दिया जा सकता है। इसमें एक अगला केस यहाँ पे ले लेता हूँ कि if suppose d is equal to, just आपको यहाँ पे दे दिया गया कि d is equal to four lambda है लेट से, तो d is equal to four lambda अगर यहाँ पर है तो आपको कितने मैक्सिमा और ये सब मिलेंगे, तो फोर लैम्डा वाला पॉइंट नहीं मिलेगा फिर आपको। तो फिर आपको यहाँ पर मैक्सिमम ऑर्डर जो मिलेगा, मैक्सिमम ऑर्डर यहाँ पर क्या मिलेगा, मैक्सिमम थ्री लैम्डा तक का मिल जाएगा। तो उससे जो नंबर ऑफ मैक्सिमा है वो कितने मिलेंगे फिर आपको यहाँ पर, नंबर ऑफ मैक्सिमा यहाँ पर हो जाएगा इसमें फिर उस केस में आपके लिए कि थ्री लैम्डा तक ऊपर मिल जाएगा, ठीक है, थ्री लैम्डा नीचे मिल जाएगा और वन पीछे मिल जाएगा जो सेंट्रल मैक्सिमा होगा। तो टोटल सेवन मैक्सिमाज आपको यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है, टोटल सेवन मैक्सिमाज। अगर आपको मिनिमा की कैलकुलेशन करनी है तो आप इस तरीके से कर सकते हो कि बीच में आपको जीरो मिल रहा है यहाँ पर, और फिर लैम्डा मिला, फिर टू लैम्डा मिला, फिर थ्री लैम्डा मिला, फोर लैम्डा नहीं मिल पाएगा, फिर लैम्डा मिला, फिर टू लैम्डा मिला, फिर थ्री लैम्डा मिला। अगर आप यहाँ पर मिनिमा कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो बीच बीच में आपको यहाँ पर मिनिमाज मिलते चले जाएंगे। जैसे यहाँ पर ये लैम्डा बाई टू मिल जाएगा, फिर यहाँ पर ये थ्री लैम्डा बाई टू मिल जाएगा, फिर यहाँ पे फाइव लैम्डा बाई टू मिल जाएगा, फिर सेवन लैम्डा बाई टू भी मिल जाएगा। इसी तरीके से जैसे फोर इधर मिले तो फोर इधर मिल जाएंगे। तो जो मैक्सिमाज हैं वो मैक्सिमाज यहाँ पर आपको कितने मिलेंगे, सॉरी जो मिनिमाज है वो कितने मिलेंगे आपको यहाँ पर, इसमें नंबर ऑफ मिनिमा, यहाँ पर नंबर ऑफ मिनिमा मिलेंगे आपको एट। अगर मान लीजिए डी फोर पॉइंट वन लैम्डा है सपोज, तो फोर पॉइंट वन लैम्डा है तो फिर फोर लैम्डा वाला पॉइंट भी आपको मिल जाएगा, ठीक है, फोर पॉइंट वन लैम्डा अगर है तब। लेकिन इस केस में आपको ध्यान रखना पड़ेगा, मान लीजिए कि आप निकालना चाहते हैं कि कहाँ पर हमारा यहाँ पर सेकेंड ऑर्डर मैक्सिमा है, d is equal to delta x is equal to lambda, two lambda वाला पॉइंट मेरे को कहाँ पर मिल रहा है, तो पाथ डिफरेंस d sine theta अगर आप लेते हो तो डी साइन थीटा को आपको टू लैम्डा लिखना पड़ेगा, और फिर डी की जगह फोर लैम्डा लिख लो, तो फोर लैम्डा साइन थीटा।
This is equal to two lambda, sine theta half हो जाएगा, थीटा थर्टी डिग्री आ जाएगा। तो जो सेकेंड ऑर्डर मैक्सिमा है वही आपको थर्टी डिग्री पे जाके मिल रहा है यहाँ तो इसमें, तो इसीलिए फिर तो थोड़ा दूर भी हो जाएगा यहाँ पर ये। और इसके कैलकुलेशंस अगर आप करोगे तो टू लैम्डा वाले के लिए थीटा थर्टी डिग्री आया है, वन लैम्डा वाले के लिए पंद्रह डिग्री नहीं आएगा। फिर साइन थीटा वन बाई फोर का मतलब थीटा पंद्रह डिग्री नहीं होता है। तो इसका मतलब है कि फिर वो जो सेपरेशंस हैं वो सेपरेशन भी यूनिफॉर्म नहीं रहेंगे अगर यहाँ पर इस तरीके का आ जाए, डी बाई लैम्डा अगर बहुत बड़ा नहीं आया तो फिर आपको एक तो ज़्यादा मैक्सिमा नहीं मिल पाएंगे, और जो मिलेंगे वो भी यूनिफॉर्म स्पेसिंग पे नहीं मिलेंगे। आप खुद ही यहाँ पर देख लो, इसको लैम्डा के बराबर रखोगे तो साइन थीटा वन बाई फोर होगा, साइन थीटा अगर वन बाई फोर तो थीटा फिफ्टीन डिग्री नहीं होगा फिर वहाँ पर, तो यूनिफॉर्म स्पेसिंग भी नहीं मिलेगी। लेकिन जैसे d is equal to four lambda के जो केसेस हैं उसमें क्या होगा कि जैसे अगर आप ऊपर पाँच या दस तक ही ऊपर अगर जाते हो, ऊपर या नीचे अगर जाते हो पाँच या दस तक, तो आपको नियरली यूनिफॉर्म स्पेसिंग मिल जाएगी और आपको ज़्यादा एंगल नहीं देखना पड़ेगा, ज़्यादा एंगल ऊपर नीचे नहीं जाना पड़ेगा। तो इसीलिए ये वाली कंडीशन में हम लोग यहाँ पर ज़्यादातर इसको स्टडी करते हैं कि जो डी होना चाहिए वो लैम्डा के कंपेरिजन में काफ़ी बड़ा होना चाहिए, तभी हम uniform spacing d tan theta वगैरह यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपका डी टेन थीटा फेल हो गया क्योंकि थीटा आप खुद देखोगे थर्टी डिग्री के बराबर आ रहा है। साइन थीटा को अगर आप वन बाई फोर भी लो तब भी थीटा काफ़ी स्मॉल नहीं आएगा। तो ये प्रॉब्लम्स आने लगेंगे जब यहाँ पे डी और लैम्डा अगर आपस में कंपेरेबल होंगे। हम इनके क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चन से भी हम सीखेंगे कि पोजिशन वगैरह कैसे निकालनी होती, लेकिन जस्ट एक यहाँ पर ध्यान दिलाने के हिसाब से कि कितने मैक्सिमम मिलते हैं, किस तरीके से हम डिसाइड करेंगे। तो जो मैक्सिमम पाथ डिफरेंस होगा वो स्मॉल डी तक हो सकता है। अब वो स्मॉल डी आपका कितना है लैम्डा कंपैरिजन में, तो उससे आपको आइडिया लगेगा कि आप कहाँ तक जा सकते हो। अगर आप ज़्यादा ऊपर जाओगे तो थीटा वगैरह क्या उस लिमिट के बियॉन्ड हो रहा है जिसमें हम डी टेन थीटा यूज़ करते थे, तो इन सारी चीज़ों का ध्यान रखेंगे। तो इसके बाद में अब कुछ क्वेश्चंस वगैरह इनके हम करेंगे जिससे कि हमें थोड़ी और ज़्यादा क्लैरिटी हो कि क्वेश्चन किस तरीके के बनते हैं, कैसे क्या क्वेश्चंस होंगे, कैसे उनको सॉल्व करते हैं। तो let us do some questions. तो एक क्वेश्चन ले रहे हैं, इस क्वेश्चन में स्मॉल डी की वैल्यू वन मिलीमीटर, तो मैंने यहाँ पर सिंबल्स को स्पेसिफाई नहीं किया है कि इसका क्या मीनिंग है। जो यूजुअल जो हम सिंबल्स यूज़ करते हैं उसी को मैंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। तो small d is the gap between the slits, lambda is the wavelength 500 nanometre and capital D is one metre. तो डेटा दिया गया और उसके बाद आपसे ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया फ्रिंज विड्थ का। तो फ्रिंज विड्थ का क्वेश्चन आपसे तभी पूछा जा सकता है जब जो फ्रिंजेस बन रहे हैं सेंट्रल मैक्सिमा के आसपास उनके बीच में यूनिफॉर्म स्पेसिंग हो। अगर यूनिफॉर्म स्पेसिंग नहीं होंगे तो फ्रिंज विड्थ का क्वेश्चन पूछा ही नहीं जा सकता। तो यहीं से आपको हिंट मिल जाना चाहिए कि इसमें सारे जो भी हमारे जो भी अप्रोक्सीमेशंस थे सारे वैलिड होंगे, तभी हमसे फ्रिंज विड्थ पूछ सकते हैं। लेकिन फिर भी हम अपने एक तरीके सेटिस्फैक्शन के लिए एक बार ये देख लेते हैं कि क्या सारे हमारे जो भी हमने अप्रोक्सीमेशन लिए थे क्या सारे वो वैलिड हो रहे हैं यहाँ पर कि नहीं हो रहे हैं इसमें।
तो सबसे पहले तो आप ये देख लो कि कैपिटल डी, तो कैपिटल डी जो है वन मीटर है और ये जो स्मॉल डी है वो वन मिलीमीटर है। तो capital D is one thousand times of small D, तो ये वैलिड है, तो इसका मतलब डी साइन थीटा वगैरह वैलिड हो जाएगा। और उसके बाद में आप डी साइन थीटा से डी टेन थीटा में आप तब आते थे जब आप यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऊपर तक नहीं जाते थे, स्क्रीन पे सेंट्रल मैक्सिमा से आप बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाते थे। और बहुत ज़्यादा ऊपर जाने की ज़रूरत नॉर्मली हमें तब नहीं पड़ती है जब यहाँ पे जो डी होता है वो लैम्डा के कंपैरिजन में अगर बहुत ज़्यादा हो। तो एक बार हम यहाँ पर इसको भी देख लेते हैं कि डी और लैम्डा का आपस में किस तरीके का यहाँ पे रिलेशन है। ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले एक बार जस्ट इन सबको यहाँ पर हम वेरीफाई कर लें। तो डी बाय लैम्डा, डी यहाँ पे वन मिलीमीटर है टेन के पावर माइनस थ्री, और जो लैम्डा आपका वो यहाँ पर है फाइव हंड्रेड नैनोमीटर, तो हो जाएगा फाइव इंटू टेन के पावर माइनस सेवन। इसको अगर आप देखो तो ये हो जाएगा zero point two into ten के पावर फोर, ये हो जाएगा टू थाउजेंड। तो डी जो है लैम्डा कंपेरिजन में टू थाउजेंड टाइम्स है, तो इसका मतलब यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं है। तो उसका मतलब परफेक्टली ओके है यहाँ पर ये जो भी हमारे अजम्पशंस हैं उन अजम्पशंस को हम अच्छे तरीके से अप्लाई करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो let us start solving this question. तो पहले फ्रिंज विड्थ, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड है, फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन, बस आपको फार्मूला याद होना चाहिए इसका। तो beta is equal to lambda capital D by small D. तो वैसे आप डी बाय लैम्डा ऑलरेडी निकाल चुके हो, तो चाहो तो आप उसी का यूज़ कर लो। डी बाय लैम्डा फिर वन बाई टू थाउजेंड हो जाएगा, और कैपिटल डी आपका यहाँ पर कितना है वन मीटर, तो कैपिटल डी इज़ वन मीटर. उसको आप यहाँ पर मिलीमीटर में अगर लिखोगे तो वन थाउजेंड मिलीमीटर हो गया। मैं मिलीमीटर में कैलकुलेट कर लेता हूँ, तो यहाँ पे ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर। तो this is the value of beta. तो आप देख सकते हो कि टिपिकली जो बीटाज वगैरह की वैल्यू होती है वो मिलीमीटर वगैरह इस ऑर्डर की होती है यहाँ पर इन डेटाज के लिए। और जो ऊपर मैंने डेटाज दे रखे हैं वो एक टिपिकल YDSE के डेटाज टाइप ही हैं, स्मॉल डी इसी ऑर्डर का होता है, मिलीमीटर रेंज का ही रहता है, ये मीटर टाइप का होता है, तो एग्जैक्टली उसी तरीके के डेटाज यहाँ पर दिए गए। इसके बाद में अगला जो प्रश्न है वो है एंगुलर फ्रिंज विड्थ। तो एंगुलर फ्रिंज विड्थ अगर मुझे यहाँ पे कैलकुलेट करनी है तो एंगुलर फ्रिंज विड्थ हमने कैलकुलेट किया था, एंगुलर फ्रिंज विड्थ जो आया था फाइव से हमने उसको डिनोट किया था। तो फाइव से जब हमने इसको डिनोट किया था तो ये हो गया था आपका यहाँ पर इसमें लैम्डा बाय, सॉरी ये हो गया था एक तरीके से बीटा बाय कैपिटल डी, और ये लैम्डा बाय स्मॉल डी के बराबर आ गया था। तो यहाँ पे ये वन थाउजेंड रेडियन हो जाएगा। ठीक है, this is angular angular separation between the maximas. और अगर आप इसको यहाँ पर देखो तो ये हो जाएगा आपका फाइव इंटू टेन के पावर माइनस फोर रेडियन। ठीक है, बहुत छोटी सी वैल्यू यहाँ पर ही इसका मतलब। फिर उसके बाद में नेक्स्ट पर आते हैं नंबर थ्री।
नंबर थ्री में कह रहे हैं कि distance of third order maxima from O, O का मतलब है सेंट्रल मैक्सिमा। तो यहाँ पर जो पहला ऑर्डर मैक्सिमा है उसका उसे डिस्टेंस बीटा के बराबर हो जाएगा, फिर उसके बाद बीटा और ऐड कर लो सेकंड ऑर्डर के लिए, फिर बीटा और ऐड कर लो थर्ड ऑर्डर के लिए, तो ये थ्री बीटा के बराबर हो जाना चाहिए। तो थ्री बीटा के बराबर होगा तो आप यहाँ पर देख लो three into zero point five, one point five millimetre. और आप ये भी देख सकते हो कि स्क्रीन पे हम बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहे हैं, किसके कंपेरिजन में बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जा रहे हैं, जो capital D, capital D one metre और स्क्रीन पे आप जो जा रहे हो वो zero point five millimetre, one point five millimetre, तो इसका मतलब सब कुछ हमारे अप्रोक्सीमेशन के रेंज में है। Position of points close to central maxima where intensity is three I naught, two I naught, I naught, इस तरीके से। आई नोट मैंने यहाँ पर इंडिविजुअल जो एस वन एस टू है उसकी इंटेंसिटी ली है, तो जो मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलेगी हमको वो फोर आई नोट है। तो फोर आई नोट से लेकर के जीरो के बीच में तो पूरी रेंज हमको मिलती है। थ्री पॉइंट नाइन आई नोट वाला भी होगा, टू पॉइंट एट वाला भी होगा, टू पॉइंट टू वाला भी होगा, लेकिन हमने कुछ ऐसे वैल्यूज़ ली जिनके लिए कैलकुलेट करके हमें बताना थोड़ा सा हमारे लिए आसान हो, कुछ उस तरीके की वैल्यूज़ यहाँ पर ली गई हैं। तो आपको इसके लिए इंटेंसिटी का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो इंटेंसिटी का formula I is equal to हो जाता है four I naught cos square delta phi by two. ठीक है, दोनों इंटेंसिटीज आई नोट के बराबर और उससे जो नेट इंटेंसिटी बनेगी वो फेज डिफरेंस के हिसाब से इस तरीके से वेरी करती है। अब इसमें बस आप यह इंटेंसिटी की वैल्यूज़ पुट करते चले जाओ। तो मैं पहली वैल्यू यहाँ पर पुट कर रहा हूँ थ्री आई नोट। तो थ्री आई नोट जब यहाँ पर आप पुट करोगे तो three I naught this is equal to four I naught cos square delta phi by two, तो थ्री बाई फोर हो जाएगा, आई नोट कैंसिल हो जाएगा और स्क्वायरिंग हटाएंगे जब यहाँ पे तो cos delta phi by two is root three by two, तो इसका मतलब एंगल थर्टी डिग्री और डेल्टा फाई की वैल्यू हो जाएगी सिक्सटी डिग्री, तो डेल्टा फाई इज़ सिक्सटी डिग्री। तो थ्री सिक्सटी का वन बाई सिक्स है यहाँ पर ये, और लैम्डा थ्री सिक्सटी यानी कि टू पाई को रिप्रेजेंट करता है लैम्डा। तो यहाँ पे पार्ट डिफरेंस जो है वो लैम्डा बाय सिक्स के बराबर हो जाना चाहिए। पहले वाले केस में path difference is lambda by six, तो पार्ट डिफरेंस यहाँ पे लैम्डा बाय सिक्स के बराबर हो गया। या फिर अगर आप पार्ट डिफरेंस कैलकुलेट पूरे प्रॉपर तरीके से करना चाहते हो तो आप इसको फिर यहाँ पे लिखोगे two pi by lambda into this delta x, और सिक्सटी डिग्री को फिर आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा पाई बाई थ्री। तो ये रख करके आप डेल्टा एक्स की वैल्यू निकाल सकते हो, लैम्डा बाई सिक्स के बराबर आ जाएगी। इससे आपको y अगर यहाँ पर निकालना है तो वैसे तो हमको डायरेक्टली दिख जाना चाहिए कि स्क्रीन पे क्या होता है यहाँ पे कि सब कुछ लीनियरली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, इक्वल इक्वल स्पेसिंग पे सब कुछ रहता है यहाँ पर। जैसे अगर मान लीजिए कि ये जीरो वाला पॉइंट अगर आप, आपके पास में है जहाँ पे सेंट्रल मैक्सिमा है, और यहाँ पर ये फर्स्ट ऑर्डर मैक्सिमा जहाँ पे डेल्टा एक्स जो है वो लैम्डा के बराबर है, तो इस पूरी बीटा डिस्टेंस में लैम्डा के बराबर पार्ट डिफरेंस आ रहा है। ठीक है, इस पूरी बीटा डिस्टेंस में स्क्रीन पे जो डिस्टेंस है वो इसके बराबर है। कई लोग स्क्रीन पे डिस्टेंस को लैम्डा समझ लेते हैं, स्क्रीन पे डिस्टेंस लैम्डा नहीं है यहाँ पर। यहाँ पे स्क्रीन पे जो डिस्टेंस है वो तो ये है lambda capital D by small D, जो कि वन बीटा के बराबर है।
और क्योंकि हमने देखा है कि जो स्क्रीन पे यहाँ पर डिस्टेंसेज आती हैं वो वाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आती हैं, तो यहाँ पर जीरो से लैम्डा, तो जीरो से लैम्डा होने में बीटा डिस्टेंस लगा, जीरो से लैम्डा बाई टू होने में बीटा बाई टू डिस्टेंस लगता है, सब हमने देख रखा है। तो आप डायरेक्टली बीटा बाई सिक्स लिख सकते हो। एक तरीके से जो लैम्डा डिस्टेंस है, जो लैम्डा पार्ट डिफरेंस है वो बीटा डिस्टेंस में यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर आप इसको सीधे सीधे बीटा बाई सिक्स लिख सकते हो। लेकिन अगर यहाँ पर स्टार्टिंग में अगर हेजिटेशन है, स्टार्टिंग में हमें समझ में नहीं आ रहा, तो फिर हम यहाँ पर इसको प्रॉपर तरीके से भी कर सकते हैं कि जो पार्ट डिफरेंस होता है वो होता है डी वाई बाई डी, और यहाँ पर इसको आप लैम्डा बाई सिक्स के बराबर रख लो तो ये हो जाएगा lambda by six capital D by small D. तो इससे आप देख सकते हो कि बीटा बाई सिक्स के बराबर आ गया। तो बस आप लैम्डा की जगह बीटा पुट करते जाओ, उससे आपको स्क्रीन पे वो डिस्टेंस मिलता चला जाएगा। तो यहाँ पे फोर आई नॉट के बराबर हो रहा था, फिर यहाँ पर एक पॉइंट मिला जहाँ पर ये थ्री आई नॉट हो गया है, और थ्री आई नॉट में ये डिस्टेंस जो है वो बीटा बाई सिक्स के बराबर है। अब थ्री आई नॉट के बाद हमारा अगला यहाँ पर है टू आई नॉट. तो two I naught, two I naught जो अब यहाँ पर आई को रखोगे तो कॉस स्क्वायर वन बाई टू हो जाएगा, कॉस वन बाई रूट टू हो जाएगा। तो टू आई नॉट के केस में मैं डायरेक्टली अब यहाँ पर लिख रहा हूँ कि हमारा जो डेल्टा फाइव बाई टू है वो पाई बाई फोर आ जाएगा। उससे जो आपका डेल्टा फाई है फेज़ डिफरेंस वो हो जाएगा पाई बाई टू के बराबर, और पाई एक तरीके से लैम्डा बाई टू होता है, तो जो आपका डेल्टा एक्स है वो लैम्डा बाई फोर हो गया। और इससे हमको पता चल जाएगा कि सेंट्रल मैक्सिमा से बीटा बाई फोर डिस्टेंस, तो जहाँ पे ये टू आई नॉट आ रहा है तो टू आई नॉट वाला जो पॉइंट है वो यहाँ से बीटा बाई फोर डिस्टेंस पर है। इसके बाद अगला है आई नॉट. तो जब यहाँ पर आप आई नॉट रखोगे इसमें तो I naught upon four I naught, तो वन बाई फोर आएगा cos square, cos one by two हो जाएगा, कॉस वन बाई टू होगा तो आई नॉट के केस में डेल्टा फाइव बाई टू, तो वन बाई टू हो रहा है तो सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी डिग्री का मतलब हो जाएगा pi by three, delta phi आपका टू पाई बाई थ्री हो जाएगा। तो delta phi is two pi by three, और अगर यहाँ पर ये टू पाई बाई थ्री है तो उस केस में यहाँ पर टू पाई को आप लैम्डा रख लो, यहाँ पर टू पाई लैम्डा के इक्वलेंट, तो लैम्डा बाई थ्री, और लैम्डा बाई थ्री से ये बीटा बाई थ्री हो जाएगा। तो जहाँ पे आई नॉट के बराबर आ रहा है तो आई नॉट वाला जो है वो बीटा बाई थ्री पर है। इनमें इक्वल डिस्टेंस नहीं है। आप ऐसा मत समझ लेना कि फोर आई नॉट से थ्री आई नॉट हुआ तो ये जो गैप यहाँ पर आएगा और फिर उसका जो ये गैप आएगा और ये गैप आएगा ये बराबर होंगे। तो इंटेंसिटी वाले ये गैप बराबर नहीं होंगे यहाँ पर इसमें, लेकिन पार्ट डिफरेंस के हिसाब से गैप बराबर होंगे। जो, जो गैप यहाँ पर किसी पार्ट डिफरेंस जैसे मान लें लैम्डा के लिए अगर बीटा यूज़ होता है तो टू लैम्डा के लिए टू बीटा यूज़ हो जाएगा, लैम्डा बाई टू के लिए बीटा बाई टू हो जाएगा। तो पार्ट डिफरेंस के हिसाब से यहाँ पे गैप इक्वली वो रहेंगे, लेकिन इंटेंसिटी के हिसाब से गैप इक्वली नहीं आ रहा है। आप देखो बीटा बाई सिक्स, उसके बाद में अगला बीटा बाई सिक्स नहीं आ रहा, उसके बाद में beta by four minus beta by six आ रहा है, जो कि ऑब्वियस है कि बीटा बाई सिक्स के बराबर नहीं है।
तो यहाँ पे इस तरीके से ये डिफरेंट डिफरेंट हम आंसर्स कर सकते हैं इसमें। और मैंने जो आंसर्स किए हैं वो आंसर्स सेंट्रल मैक्सिमा के पास वाले पॉइंट के लिए किए हैं। अब इसी तरीके के पॉइंट आपको इस मैक्सिमा के बाद ही मिलेंगे। ये मैक्सिमा यहाँ पर फोर आई नोट हो गया, यहाँ पर पार्ट, यहाँ पे फोर आई नोट हो गया एक तरीके से। तो यहाँ पर ये फोर आई नोट हुआ। अब यहाँ पर ये जो फोर आई नोट हो रहा है, फोर आई नोट के बाद वापस से वही थ्री आई नोट होगा, वापस से कुछ इस तरीके का होगा। तो आप ये देख लो कि फोर आई नोट से थ्री आई नोट होने में जो यहाँ पे गैप आ रहा है वो बीटा बाई सिक्स यानी कि लैम्डा बाई सिक्स का पार्ट डिफरेंस आ रहा है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक लैम्डा बाई सिक्स का एक्स्ट्रा डिफरेंस हो रहा है। यहाँ पर अगर जीरो है तो यहाँ पर लैम्डा बाई सिक्स है, तो थ्री आई नोट वाला यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर पार्ट डिफरेंस कितना आ जाएगा, lambda plus lambda by six. जो भी यहाँ पर है उसे लैम्डा बाई सिक्स और अधिक बढ़ जाएगा यहाँ पर इसमें। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इसमें पूरा एक पैटर्न देख सकते हो। यहाँ पर जनरली हम कैलकुलेशन सेंट्रल मैक्सिमा के आसपास कर लेते हैं, कैलकुलेशन दिखाना आसान होता है, लेकिन उसी तरह कैलकुलेशन ऊपर भी रिपीट होती चली जाएगी। जब तक हमारे अप्रोक्सीमेशंस वैलिड रहेंगे तब तक वो लीनियरली इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होता चला जाएगा। इसके बाद में लास्ट पार्ट हमारे पास में यहाँ पर है position of one thousand maximum, and this part is special, थोड़ा स्पेशल है यहाँ पर अभी पार्ट। अब वन थाउजेंड मैक्सिमम अगर मान लीजिए हमें ध्यान नहीं रहता है और फिर हम बिल्कुल जिस तरीके से कर रहे हैं उस तरीके से अगर करते चले जाएँ तो फिर हमारा आंसर हो जाएगा कि ये तो वन थाउजेंड बीटा हो जाना चाहिए। फिर तो ये हमने थर्ड ऑर्डर मैक्सिमा निकाला, थ्री बीटा कर दिया, उस तरीके से वन थाउजेंड बीटा हो जाना चाहिए। और वन थाउजेंड बीटा अगर हम यहाँ पे करेंगे तो वन थाउजेंड और आपका जो बीटा है वो तो है हाफ मिलीमीटर, इसका मतलब ये तो फाइव हंड्रेड मिलीमीटर हो गया, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव मीटर हो गया। स्क्रीन पे जीरो पॉइंट फाइव मीटर का डिस्टेंस है और ये जीरो पॉइंट फाइव मीटर का डिस्टेंस कैपिटल डी के कंपेरेबल है, कैपिटल डी वन मीटर है यहाँ पर। और ये जो फार्मूला आता है बीटा का, वो फार्मूला तभी आता है जब आप यहाँ पर y को मच मच लेस देन डी लेते हो, एंगल को काफ़ी छोटा लेते हो, तब जाके आता है। तो इसका मतलब है कि इससे जो आंसर मिल रहा है वो आंसर बिल्कुल ही गलत हो गया, क्योंकि ये तो अब ये जो y है वो यहाँ पे कंपेरेबल होने लग गया कैपिटल डी के, तो दिस आंसर इज़ रॉन्ग. इसका मतलब प्रॉब्लम यहाँ पे कहाँ पे हो रही है, तो प्रॉब्लम यहाँ पे हो रही है कि हम स्क्रीन पे इतना ज़्यादा डिस्टेंस ऊपर पहुँच गए हैं कि अब वो अप्रोक्सीमेशन जो टेन थीटा वाले अप्रोक्सीमेशंस हैं वो अप्रोक्सीमेशन वैलिड ही नहीं हो पाएंगे। इसको आपको पूरी तरीके से करना पड़ेगा। डी साइन थीटा वाला अभी भी वैलिड हो जाएगा क्योंकि अभी भी स्मॉल डी और कैपिटल डी वो गैप बड़ा है यहाँ पर काफ़ी, तो डी साइन थीटा वाला आप अप्लाई कर सकते हो यहाँ पर इसमें। तो डी तो d sine theta is equal to one thousand lambda, और डी जो है आपका टू थाउजेंड लैम्डा के बराबर है। तो इसके बाद में आप लिख सकते हो two thousand lambda sine theta, this is equal to one thousand lambda. तो लैम्डा कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे साइन थीटा की वैल्यू हाफ आ जाएगी, और साइन थीटा की वैल्यू अगर हाफ आ गई तो थीटा यहाँ पे कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री। तो ऑब्वियस है कि थीटा स्मॉल नहीं है, थीटा थर्टी डिग्री आ गया। इससे आप यहाँ पर लोकेशन निकाल सकते हो कि लोकेशन क्या होगी यहाँ पे। तो y बाई डी को तो टेन थीटा हमेशा ही लिखा जा सकता है डायग्राम में, और फिर उसके बाद में टेन थर्टी डिग्री हो जाएगा ये, और टेन थर्टी डिग्री का मतलब वन बाई रूट थ्री। तो जो y आपके बार आपको मिलेगा वो y यहाँ पर हो जाएगा डी बाई रूट थ्री।
तो this is d by root three here, और उसके बाद में जो डी है वो वन मीटर है, तो one by root three metre ये करेक्ट आंसर होना चाहिए। और वन बाई रूट थ्री की जो वैल्यू होती है वो करीब करीब हो जाती है जीरो पॉइंट फाइव सेवन। तो वैसे आपका आंसर आ रहा था जीरो पॉइंट फाइव मीटर, और आपने जो करेक्ट यहाँ पर अप्रोच रखी है उससे आंसर आ रहा है जीरो पॉइंट फाइव सेवन। तो डिफरेंस जो है थोड़ा ठीक ठाक सा है यहाँ पर। और ऑब्वियसली एग्जाम में ये आंसर, ये आंसर भी दिया हुआ हो सकता है वहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव और वन बाई रूट थ्री भी दिया हो सकता है, तो ऑब्वियस है कि one by root three will be correct. तो इन सिचुएशन में थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर आप स्क्रीन पे थोड़ा ज़्यादा सेंट्रल मैक्सिमा से ऊपर चले जाते हो तो उस केस में आपको यहाँ पर डी टेन थीटा वगैरह को यूज़ नहीं करना है, फिर वो डी वाई बाई डी वगैरह भी यूज़ नहीं होगा। और जब आप साइन थीटा यूज़ करके सॉल्व करोगे और टेन थीटा अप्लीकेबल नहीं हो पाएगा तो फिर जो फ्रिंजेज हैं वो भी यूनिफॉर्मली स्पेस्ड नहीं होंगी। यहाँ पर आप खुद भी कैलकुलेट करके देख सकते हो, फ्रिंजेस के बीच में यूनिफॉर्म स्पेसिंग नहीं आएगी। यूनिफॉर्म स्पेसिंग तभी आएगी जब आप पार्ट डिफरेंस को डी टेन थीटा लिखो, टेन थीटा को वाई बाई डी लिखो, तो वाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल पार्ट डिफरेंस हो जाएगा, तो उसमें लीनियरिटी बनेगी और यूनिफॉर्म स्पेसिंग बनेगी। लेकिन अब, अब यूनिफॉर्म स्पेसिंग नहीं बनेगी अगर आप ज़्यादा ऊपर चले जाओगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में लैम्डा 500 नैनोमीटर, डी अब के बार दिया गया टू माइक्रोमीटर और कैपिटल डी वही वन मीटर दिया गया। Find position of first and second order maxima. तो यहाँ पे अगेन हमें चेक कर लेना पड़ेगा लैम्डा और डी का। तो लैम्डा और डी का यहाँ पर आप वापस से इसमें चेक कर लो। तो रेशो में यहाँ पर इनका चेक करने जा रहा हूँ डी बाय लैम्डा। तो डी है टू इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स और ये है यहाँ पे फाइव और ये इंटू टेन के पावर माइनस सेवन हो जाएगा। ये ऊपर चला जाएगा ट्वेंटी बाई फाइव यानी कि फोर। तो d is equal to four lambda हो पा रहा है आपके बार, और क्योंकि d is equal to four lambda ही हो रहा है तो इसका मतलब है कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर आपके बार हायर ऑर्डर मैक्सिमा ज़्यादा नहीं बन पाएंगे और आपको स्क्रीन पे थोड़ा दूर जाना पड़ेगा क्योंकि फोर लैम्डा भी आपको कहाँ पर मिलता है, इनफाइनाइट डिस्टेंस पे। तो इसका मतलब है कि अब के बार आपको ये यूज़ नहीं करना चाहिए, जो भी टेन थीटा वाला है वो यूज़ नहीं करना चाहिए, और उसका आपको रीज़न भी दिख जाएगा। जैसे अगर मैं फर्स्ट ऑर्डर मैक्सिमा कैलकुलेशन करूँ, फर्स्ट, फर्स्ट ऑर्डर मैक्सिमा, तो फर्स्ट ऑर्डर मैक्सिमा के लिए जो पार्ट डिफरेंस है डेल्टा एक्स ये होना चाहिए लैम्डा, और ये डी साइन थीटा के बराबर अगर आप रखते हो इसको तो d sine theta is equal lambda और डी फोर लैम्डा के बराबर है। तो साइन थीटा यहाँ से वन बाई फोर आ जाएगा। डी को अगर आप फोर लैम्डा यहाँ रखते हो तो sine theta one by four, obvious है कि साइन थीटा ज़्यादा स्मॉल यहाँ पर नहीं है, तो वो अप्रोक्सीमेशन हमारे गलत हो जाएंगे यहाँ पे। यहाँ से अगर आप टेन थीटा निकालते हो तो टेन थीटा यहाँ से वन बाई रूट फिफ्टीन आएगा, और यहाँ से आप वाई निकाल लो तो वाई तो डी टेन थीटा हो जाता है, तो डी टेन थीटा और डी क्योंकि वन है तो दिखेगा नहीं, तो one by root fifteen metre हो गया। और यहाँ से अगर आप कैलकुलेट इसको फर्दर करो यहाँ पे तो ये जीरो पॉइंट टू सिक्स मीटर है, तो इतना नेग्लिजिबल नहीं है ये वन मीटर के कंपैरिजन में। इसके बाद अगर आप सेकेंड ऑर्डर वाला निकालते हो तो उसमें सेकेंड ऑर्डर के लिए डी जो डेल्टा एक्स उसको आप टू लैम्डा रखोगे, यहाँ फोर लैम्डा, तो साइन थीटा हाफ आ जाएगा। साइन थीटा अगर हाफ आएगा तो थीटा थर्टी डिग्री, अगर थीटा अगर थर्टी डिग्री है तो उससे टेन थीटा यहाँ पर आएगा, तो टेन थीटा यहाँ पर हो जाएगा वन बाई रूट थ्री, और फिर जो वाई है that is again d tan theta, तो d tan thirty degree, d one है तो ये one by root three metre हो जाएगा, और one by root three metre is equal to zero point five seven metre. तो ये जीरो पॉइंट फाइव सेवन आ रहा है। तो आपने अभी यहाँ पर देखा कि अगर ये सेंट्रल मैक्सिमा है, लेट्स से यहाँ पर सेंट्रल मैक्सिमा है, तो यहाँ पर जो फर्स्ट ऑर्डर मैक्सिमा यहाँ पर आ रहा है जहाँ पे पाथ डिफरेंस लैम्डा के बराबर है, तो ये जो गैप है this gap is zero point two six metre. तो अब जनरली हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि ये फ्रिंज, ये एक तरीके से फ्रिंज विड्थ हो गई और अगला जो मैक्सिमा होगा वो 0.26 ऊपर चले जाओ तो मिल जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ पर यूनिफॉर्म स्पेसिंग नहीं है। अगला जो है उसमें जो गैप है वो गैप अब के बाद यहाँ पर कितना आ रहा है, जहाँ पे delta x is equal to lambda है, तो ये 26 है, 0.31, तो 0.31 का गैप आ रहा है यहाँ पर, ये दोनों मिलाकर के 0.57 हो जाएगा। तो यहाँ पर जो स्पेसिंग है वो यूनिफॉर्म नहीं है। यूनिफॉर्म तभी होती है जब आप sine theta is equal tan theta लिख पाओ और थीटा स्मॉल हो, तब जाकर के वो यूनिफॉर्म स्पेसिंग बनती है। तो इस तरह क्वेश्चन में फ्रिंज विड्थ का कोई मतलब ही नहीं है, there is no meaning of fringe width. Fringe width का मतलब तभी निकल पाता है जब फ्रिंजेस जो हैं वो यूनिफॉर्मली स्पेसिंग पर हों, और जब यहाँ पर जो आपका स्मॉल डी है अगर वो लैम्डा कंपेरिजन में बहुत बड़ा होता है, तो यहाँ पर अगर हम स्मॉल एंगल्स की बात करते हैं तो उसमें यूनिफॉर्म स्पेसिंग पे आपको फ्रिंजेस मिल जाती हैं, लेकिन वो तभी होता है when small d is much much greater than lambda. लेकिन यहाँ पे तो डी और लैम्डा फोर का ही डिफरेंस, फोर का ही फैक्टर आ रहा है यहाँ पे, तो इन केसेस में ऐसा नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में again small d is one millimetre, capital D one metre. If the source has two dominating wavelength, तो आपके बार जो लाइट यहाँ पे स्लिट्स पे आ रही है उसमें सिंगल वेवलेंथ डोमिनेट नहीं कर रही है, वो मोनोक्रोमेटिक नहीं है, एक तरीके से डाइक्रोमेटिक मान लो। तो दो वेवलेंथ है जो यहाँ पर डोमिनेट कर रही हैं, वन इज़ फाइव थाउजेंड एंगस्ट्रम यानी कि फाइव हंड्रेड नैनोमीटर, और दूसरा यहाँ पे थ्री थाउजेंड एंगस्ट्रम यानी कि three hundred nanometre. Then find the position on the screen where maxima both coincide. तो हमें स्क्रीन पे वो पोजीशन निकालनी है जहाँ पे दोनों के मैक्सिमा जो है वो एक साथ कोइंसाइड कर रहे हैं, एक, एक ही जगह पे दोनों के मैक्सिमा आ रहे हैं। तो कोई ज़रूरी नहीं कि दोनों का सेम ऑर्डर मैक्सिमा हो, और बिल्कुल ज़रूरी नहीं कि दोनों का सेम ऑर्डर मैक्सिमा हो। सकता है कि लैम्डा वन वाले का वो सेकेंड ऑर्डर मैक्सिमा हो और लैम्डा टू वाले का वो थर्ड ऑर्डर मैक्सिमा हो, जो कि एक जगह पे आ रहे हैं। तो इसको अटेम्प्ट करने का तरीका यहाँ पर यह हो जाएगा कि मैं अज्यूम कर लेता हूँ कि जो लैम्डा वन है वो लैम्डा वन के लिए एनथ ऑर्डर वाला जो मैक्सिमा है, सपोज लैम्डा वन के लिए जो एनथ ऑर्डर मैक्सिमा है और लैम्डा टू के लिए जो एमथ ऑर्डर मैक्सिमा है वो कोइंसाइड कर रहे हैं, लेकिन दोनों की लोकेशन एक है, तो इसका मतलब दोनों के लिए जो y होगा वो y यहाँ पे इक्वल हो जाएगा। अब y को आप यहाँ पर लिख लो n lambda capital D by small d, तो यहाँ पर n lambda one capital D by small d, यहाँ पे m लिखना पड़ेगा तो m lambda two capital D by small d, तो ये फैक्टर्स यहाँ पर एक कैंसिल हो जाएंगे। और आप यहाँ पर जब भी डेटा दिया जाए तो एक नज़र ज़रूर आप यहाँ पर देख लो कि क्या हमारे सारे जो भी अप्रोक्सीमेशंस होते थे वो अप्रोक्सीमेशन वैलिड हो पा रहे कि नहीं हो पा रहे। तो एक तो ये होना चाहिए और एक यहाँ पर ये होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। तो इसीलिए फटाफट अब उन फार्मूलेज पे आ जाएंगे जो हमारे फार्मूलेज होते हैं, उन फार्मूलेज को हमने अप्लाई कर दिया। यहाँ से आप n बाई एम ये निकाल लो कितना आएगा, तो n by m lambda two by lambda one आ जाएगा। लैम्डा टू की वैल्यू थ्री थाउजेंड एंगस्ट्रम है, तो जब वैल्यू रखोगे तो थ्री बाई फाइव आ गया। तो यानी कि ये ऐसे लोकेशंस हैं जहाँ पे वाई वन और वाई टू इक्वल हो रहे हैं, वो ऐसे लोकेशंस हैं जिसके लिए n by m ratio three by five होना चाहिए। अब ये तो n is equal to three, m is equal to five के लिए भी हो जाएगा। फिर उसके बाद में n is equal to six और m is equal to ten के लिए भी यहाँ पर हो जाएगा। यानी कि इसका जो थर्ड ऑर्डर मैक्सिमा है वो इसके फिफ्थ ऑर्डर मैक्सिमा से कोइंसाइड कर रहा है, इसका जो सिक्स्थ ऑर्डर मैक्सिमा है वो इसके टेंथ ऑर्डर मैक्सिमा से कोइंसाइड कर रहा है। जब भी हमसे ये सवाल पूछा जाए तो जो सबसे नज़दीक वाला मामला हो आप उसी का आंसर कर दो। तो हम इसके अकॉर्डिंगली जो सबसे नियरेस्ट है, किसके नियरेस्ट, यहाँ पर सेंट्रल मैक्सिमा, तो सेंट्रल मैक्सिमा के जो नियरेस्ट है उसी का आंसर यहाँ पर कर रहे हैं। तो कोई भी आप निकाल लो, वाई वन निकाल लेते हैं, तो वाई वन यहाँ पर हो जाएगा n lambda one capital D by small d, तो वैल्यूज पुट करते हैं तो थ्री, यहाँ पे लैम्डा वन कितना है फाइव थाउजेंड एंगस्ट्रम, तो इसको कन्वर्ट कर लेंगे तो फाइव इंटू टेन के पावर माइनस सेवन मीटर हो जाएगा। Capital D is one and this small d is one millimetre, यानी कि टेन टू पावर माइनस थ्री। तो यहाँ से मिलीमीटर में मैं आंसर लिख रहा हूँ इसका, तो वन पॉइंट फाइव मिलीमीटर। तो सेंट्रल मैक्सिमा से वन पॉइंट फाइव मिलीमीटर के डिस्टेंस पर ये वो पॉइंट होगा जहाँ पे दोनों के मैक्सिमाज एक साथ आ रहे हैं।